बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आप लोगों के लिए और बहुत ही ज़्यादा जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। आपकी परीक्षा चाहे लिखित हो चाहे आपकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव हो, दोनों के लिए यह लेक्चर बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। हालांकि बता दूं अभी जो परीक्षा लगी हुई है उसके लिए that is most important video, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण वीडियो है, तो आप लोग इसकी भी मत करिएगा वीडियो को और अंत तक सेशन में बने रहिएगा। जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं सभी लोग फटाफट से वीडियो को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे और कमेंट सेक्शन में अर्थात चैट सेक्शन में आप लोग बातचीत बिल्कुल भी ना करें। इससे क्या होता है, क्लास डिस्टर्ब होती है मेरे प्यारे दोस्तों, तो आप लोग बातचीत बिल्कुल भी ना करें, आसानी से अपना काम निकालें, आसानी से अपनी पढ़ाई करें मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात ध्यान रखेंगे। और सेकंड सेमेस्टर के लिए बता दूं आपको कि आपकी तैयारी विधिवत रूप से आपके SHUKLA STUDY POINT चैनल के माध्यम से होगी और साथ ही साथ एक एप्लीकेशन भी मेरा लॉन्च हुआ है, तो उस पर मैं क्लास चलवाने का प्रयास, आपकी पूरी की पूरी सिलेबस को पढ़ाने का प्रयास रहेगा कि लेक्चर वन लेक्चर टू एक प्रकार से शुरू से लेकर के अंत तक उसको बड़ी कम फीस में आपको वहाँ पर SHUKLA STUDY POINT ऐप पर पढ़ाने का प्रयास किया जाएगा। ठीक है, तो अभी से आप SHUKLA STUDY POINT यूट्यूब से जो है प्ले स्टोर से आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और सेकेंड सेमेस्टर तक तैयारी उसकी आपकी विधिवत रूप से करवाने का प्रयास रहेगा। ओके, हालांकि अभी और ये मत सोचिए कि यूट्यूब पर क्लास आपकी नहीं होगी, यूट्यूब पर और भी क्लास होगी, यूट्यूब पर भी क्लास आपकी होगी, लेकिन जिस, जैसे बहुत सारे छात्र छात्राएं होती हैं हमारे, बहुत ज़्यादा कमेंट करते हैं कि सर जी जो है एक सीरियल से बताइए पूरी की पूरी चीज़ें, तो यूट्यूब पर पढ़ाना वो संभव नहीं हो पाता है क्योंकि यूट्यूब पर कुछ ऐसी जो है क्राइटेरियाज होती हैं जिसके तहत आप इतनी ज़्यादा क्लासेस नहीं दे सकते। तो ये चीज़ें हैं यहाँ पर। तो आपको कहने का मतलब, मेरे कहने का मतलब ये है कि आप लोग जो है जो है वहाँ से जुड़ेंगे तो आपको शुरुआत से लेकर के अंत तक आपको पूरा का पूरा पढ़ाया जाएगा बड़ी कम फीस में। ओके, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको सेकंड सेमेस्टर से अच्छी तैयारी करनी तो आप जुड़ सकते हैं, बाकी यूट्यूब पर तो मैं आप लोगों के साथ बना ही हुआ हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं उसमें। तो बीए प्रथम सेमेस्टर की मैं बात करूँ, सेमेस्टर की बात करूँ बीए प्रथम सेमेस्टर की, तो Sociology का पेपर अभी लगा हुआ है। सोमवार को किसी भी मतलब डॉक्टर राम मनोहर लोहिया विश्वविद्यालय का पेपर है और बाकी जैसे कि अभी ऑब्जेक्टिव वालों का पेपर होने वाला है और भी विश्वविद्यालय हैं, लखनऊ यूनिवर्सिटी है, इसी प्रकार से तमाम सारे विश्वविद्यालय हैं जिनकी परीक्षा अभी लगी, सिद्धार्थनगर विश्वविद्यालय हो गए, तो इन सभी की परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जितने भी विश्वविद्यालय हैं, लगभग सभी विश्वविद्यालयों की बात की जाए तो यह लेक्चर उन सभी के लिए महत्वपूर्ण होगा क्योंकि सिलेबस सभी का सेम हो चुका है और नई शिक्षा नीति के तहत मैं बताने का प्रयास कर रहा हूं। तो हल मॉडल पेपर होगा एक प्रकार से। Sociology में कैसे कैसे प्रश्न आएंगे उन प्रश्नों को मैं दिखाने का प्रयास करूंगा और उनके उत्तर भी आपको बताऊंगा कि उनको कैसे लिखना है। तो आप लोग बने रहिएगा सेशन में। ओके, यही प्रश्न परीक्षा में आएंगे, ये बात आप ध्यान रखेंगे, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और एक प्रकार से आप सोचिए कि आपकी परीक्षा अगर कल है परसों है तो आपकी RivisionClass हो सकती है ये। ओके, चलिए और मध्यकालीन इतिहास की जल्दी आपके समक्ष दे दूंगा, तो आप लोग परेशान मत होइएगा। अगला देखते भाई, देखिए फटाफट से सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। बीए प्रथम सेमेस्टर Samajshastr यानी Sociology, प्रश्न पत्र का नाम है समाजशास्त्रीय मूलभूत अवधारणाओं का परिचय। ये Samajshastr के पेपर का नाम है, इसी का आपको पेपर देना है। मॉडल पेपर है 2022 का। इंट्रोडक्शन, अंग्रेजी में अगर बात करें पेपर का नाम तो introduction to basic concept of Sociology. Okay, ये पढ़ना पड़ेगा आपको। आइए देखते हैं बेसिक कंसेप्ट में क्या होता है। जैसे कि जो हम हमारी जो पुरानी वीडियोस पड़ी हुई हैं, जो है Sociology की बहुत सारे क्लास पढ़े हुए बीए प्रथम सेमेस्टर के पेपर वन की, वो क्लास इस जो है इसके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो वो क्लास अगर आप लोग देख लेंगे तो निश्चित तौर पर आपकी तैयारी हो जाएगी। और आपको ये भी बता दूं मेरे प्यारे दोस्त कि ये अब पेपर जो होगा आपका लिखित वालों का ऑब्जेक्ट, लिखित वालों का तीन खंडों में पेपर बटा हुआ होगा, खंड आ, बा और सा। आ से अति लघुत्तरीय, बा से लघुत्तरीय, सा से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसा कि हमने पेपर आपको दिखा दिया होगा। तो अलग अलग विश्वविद्यालयों का जो होगा अलग अलग पैटर्न पे पेपर होगा। मतलब कि कोई विश्वविद्यालय में चार प्रश्न करने होंगे, दस प्रश्न दिए जाएंगे। किसी में हो सकता है कि जो है केवल लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय दिए जाएँ, किसी में अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय तीनों दिए जाएंगे। तो अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ अलग अलग पैटर्न से पेपर बनाती हैं, लेकिन पेपर में जो प्रश्न आते हैं वो सभी सेम आते हैं, क्योंकि सिलेबस आपका यानी पाठ्यक्रम सेम होता है। तो आप ये बिल्कुल भी ये चिंता मत करिएगा। ये वीडियो चाहे जिस भी विश्वविद्यालय से हैं आप, हमने यहाँ पर हम यहाँ पर द, जो है दस अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर बताएंगे। और लगभग लगभग आपको बता दें कि जो है हम यहाँ पर आठ से दस जो है लघु उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर बताएंगे, दस अति लघु उत्तरीय के, और जो है यहाँ पर आपके जो दीर्घ उत्तरीय होंगे समय बचेगा तो उसके भी उत्तर बताने का प्रयास करूंगा। और भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनको भी मैं बीच बीच में बता दूंगा कि उनके आंसर आपको कैसे लिखने हैं। ओके, तो आप परेशान होने की बिल्कुल भी आपको ज़रूरत नहीं है, आसानी से हर एक मुद्दा आपकी समझ में आएगा, ये बात मैं आपको बता दे रहा हूँ। ओके, चलिए देखते हैं भाई, सभी प्रश्न यहाँ से करने हैं अति लघु उत्तरीय के। खंड आ में पूछे जाएंगे, पचास शब्दों में एक प्रश्न का उत्तर लिखना है। आइए देखते हैं, पहला प्रश्न आपके समक्ष है कि Samajshastr की उत्पत्ति के बारे में आप क्या जानते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, Samajshastr की उत्पत्ति के बारे में आप क्या जानते हैं। ये प्रश्न बहुत ही इंफॉर्मेटिव है और बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो ये प्रश्न अगर आपको बताना चाहे तो आप कैसे लिखेंगे इसका। हालांकि एग्जाम से प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि Samajshastr का अर्थ बताओ, Samajshastr की परिभाषा बताओ, तो आप बता देंगे Samajshastr का अर्थ परिभाषा बिल्कुल बता देंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपको बता दें Samajshastr आपसे पूछे क्या है या Samajshastr का अर्थ क्या है, Samajshastr की परिभाषा क्या, तो क्या क्या लिखेंगे आप। आप लिखिएगा, आप लिखेंगे कि Samajshastr समाज का ही विज्ञान है और यह एक नवीन सामाजिक विज्ञान है। और एग्जाम से में ऑब्जेक्टिव वालों पूछा आता है कि जो है Samajshastr समाज का कैसा विज्ञान है, तो नवीन विज्ञान है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। और इसमें बात की तो Samajshastr दो शब्दों से मिलकर के आपका बनता है, एक सोसियस और दूसरा कौन सा भाई, सोसियस एक है और दूसरा कौन सा है आपका लोगस। सोसियस जो शब्द है उसकी बात की जाए तो सोसियस शब्द आपका लैटिन भाषा से है और दूसरा शब्द जो लोगस है वो लोगस शब्द ग्रीक भाषा से लिया गया है। सोसियस का मतलब होता है समाज और लोगस का मतलब होता है क्या, शास्त्र या विज्ञान। तो इस प्रकार से बात की जाए तो Sociology का जो शाब्दिक अर्थ निकलेगा, Samajshastr का जो अर्थ निकलेगा वो निकलेगा क्या कि जो है समाज का अध्ययन करने वाला या समाज का अध्ययन करने वाले विज्ञान को हम Samajshastr कहते हैं। अर्थात Samajshastr का अर्थ मानव समाज के सामाजिक संबंधों के व्यवस्थित एवं क्रमबद्ध ढंग से अध्ययन करने वाले विज्ञान को हम Samajshastr कह सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग तरीके से परिभाषा दी है। जैसे मैक्स वेबर कहते हैं Samajshastr की परिभाषा को देते हुए कि Samajshastr वह विज्ञान है जो कि सामाजिक क्रिया का उद्देश्यपूर्ण बोध कराने का प्रयास करता है ताकि सामाजिक क्रिया की गतिविधि और परिणामों के कारण सहित व्याख्या की जा सके। ये बात किसने बताई? मैकाइवर ने बताई है। और मैकाइवर और जो सॉरी ये ये परिभाषा मैक्स वेबर की है, जो हमने अभी भी बताई परिभाषा वो मैक्स वेबर की है। मैक्स वेबर की परिभाषा हमने आपको बता दी। अब एक व्यक्ति है मैकाइवर और पेज। मैकाइवर और पेज कहते हैं कि Samajshastr सामाजिक संबंधों का जाल होता, समाज सामाजिक संबंधों का जाल होता है और उसी जाल का अध्ययन Samajshastr में किया जाता है। ये बात किसने कही? मैकाइवर पेज ने कहा। क्या कहा कि Samajshastr सामाजिक संबंधों के विषय में है और संबंधों के इस जाल को ही हम समाज कहते हैं और इसी समाज का अध्ययन जो है Samajshastr करता है। ये बात बताई उन्होंने मैकाइवर पेज ने। हालांकि वार्ड, गिडिंग, समनर ये तमाम सारे विद्वान हैं जिन्होंने Samajshastr की परिभाषा को अलग अलग ढंग से प्रस्तुत किया है। अगर आपको ये अच्छे तरीके से समझनी तो हमारे लेक्चर वन पड़ा हुआ है और इससे पहले कि हमारे मॉडल पेपर पड़े हुए हैं, दो मॉडल पेपर इससे पहले लिखित के हो चुके हैं और ये तीसरा मॉडल पेपर मैं दे रहा हूँ। ऑब्जेक्टिव के दो तीन मॉडल पेपर हो चुके हैं तो ऑब्जेक्टिव वाले वहाँ पर देख लीजिएगा। लिखित वाले हिंदी का बहुत ज़्यादा प्रयास करें कि सर जी हिंदी का ऑब्जेक्टिव बताइए, तो हिंदी के ऑब्जेक्टिव के लिए हमने कई सारे वीडियोज़ दे दिए हैं। और जैसे कि जो डी डी यू का पेपर हुआ था, ऑब्जेक्टिव हुआ था, उसकी भी हमने तीन के तीन वाले चार तीन बारह एक सौ बीस क्वेश्चन महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण वो हमने अपलोड कर दिए, मतलब उसके सॉल्व कर दिया है। और वहाँ का पेपर हुआ था, क्या नाम है, एक विश्वविद्यालय का और पेपर हुआ था ऑब्जेक्टिव तरीके का, उसको भी हमने सॉल्व करवा के, यानी कानपुर विश्वविद्यालय का, उसका भी सौ ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न पूछे गए थे, उसको भी हमने सॉल्व करवा करके आपके यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल करवा दिया है। तो आप लोग उस वीडियो को देख लीजिएगा और वो तीन वीडियो देख लीजिएगा, आपके जो है काम हो जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। ओके, और भी मैम देखेंगे, अगर समय बचेगा तो मैं आपको एक आध मॉडल पेपर वो दे दूंगा। ओके, चलिए देखते हैं Samajshastr की उत्पत्ति के बारे में आप क्या समझ जानते हैं। तो आप ये परिभाषा हो गई, परिभाषा जनरली हमने पूरी की पूरी विस्तार समझाई। किसी कोई विद्वान Samajshastr को समाज का अध्ययन मानते हैं, कोई समूह का अध्ययन मानते हैं, कोई आ, जो है आ, जो है व्यक्ति का अध्ययन मानते हैं, मतलब अलग अलग विद्वान जो है अलग अलग तरीके से मानते हैं। हमने पूरा का पूरा आपको समझाया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक, Samajshastr समाज का विज्ञान है, वार्ड ने कहा था। इसी प्रकार से आप समझ सकते हैं। Samajshastr को Samajshastr नाम सर्वप्रथम अगस्त कॉम्टे ने दिया, इसीलिए इनको जनक कहा जाता है। ये सारी बातें तो हमने आपको समझाई रखी, कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन RivisionClass इसलिए हमने यहाँ पर आपको बताने का प्रयास कर दिया कि ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। ठीक, ये बात ध्यान रखेंगे। अब प्रश्न क्या है कि Samajshastr की उत्पत्ति के बारे में आप क्या जानते हैं, तो आप क्या लिखेंगे इसमें? आप लिखेंगे कि Samajshastr की उत्पत्ति का श्रेय फ्रांस के दार्शनिक या फ्रांस के विद्वान अगस्त कॉम्टे को जाता है, आप ऐसा लिख सकते हैं। और आगे लिखेंगे कि जिन्होंने अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में सर्वप्रथम Sociology शब्द का प्रयोग किया। और अगस्त कॉम्टे की बात की जाए तो इसीलिए इनको Samajshastr का जनक कहा जाता है, Samajshastr का पिता कहा जाता है, फादर ऑफ Sociology कहा जाता है। ठीक, आगे आप लिख सकते हैं कि Samajshastr के विकास की जो प्रथम अवस्था है वो कहाँ से शुरू हुई भाई? यूरोप से शुरू होती है। और सामाजिक जीवन के बारे में व्यवस्थित ढंग से सोचने का प्रयास यूरोप के जो है यूनानी दार्शनिक थे प्लेटो और उनके शिष्य थे अरस्तु, उनको जाता है। अगस्त कॉम्टे ने समाज से संबंधित अध्ययन को सर्वप्रथम सामाजिक भौतिकी कहा। और उसके बाद में Samajshastr में हर्बर्ट स्पेंसर 1820 से 1803, मतलब 1820 से 1903 ईस्वी इनका समय काल रहा है। और मैक्स वेबर का नाम जो है विशेष रूप से Samajshastr में प्रसिद्ध है। मैक्स वेबर और हर्बर्ट स्पेंसर Samajshastr के माने जाने समाजशास्त्री माने जाते हैं ये, आप ऐसा लिख सकते हैं। आगे आप लिख सकते हैं कि मानव एक सामाजिक प्राणी है, ये बात अरस्तु ने कही थी। प्रारंभ में ही जो है अरस्तु ने कहा था कि मनुष्य क्या है, एक सामाजिक प्राणी है। तो इसीलिए प्रारंभ से समाज के विषय में चिंतन जो है करते मतलब कि चिंतन होता रहा है। और भारत में बात की जाए तो वेदों में, संहिताओं में आप देखेंगे, स्मृतियों में, और मानव और समाज, इन दोनों का उल्लेख आप वेदों, संहिताओं, स्मृतियों, सभी में देख सकते हैं। विष्णुगुप्त ने अर्थशास्त्र, अर्थ विष्णुगुप्त माने चाणक्य, कौटिल्य, कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में समाज पर भी लिखा है। और समाज का जन्म बात की जाए तो अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में फ्रांसीसी में, मतलब कि फ्रांसीसी जो चिंतक हैं अगस्त कॉम्टे, उन्हों, उन्होंने किया, तो इसीलिए इनको Samajshastr का जनक कहा जाता है। आप ऐसे लिख सकते हैं तमाम सारी चीज़ें। तो इसके बारे में, Samajshastr के बारे, उत्पत्ति के बारे में आप बता सकते हैं कि हाँ फ्रांस में ही शुरू हुआ ये चीज़ें, और अगस्त कॉम्टे और उसके बाद में जो है अरस्तु, प्लेटो, इन सभी के बारे में आप बता सकते हैं। थोड़ी थोड़ी बातें, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप हो सकता है इसमें आप ऐसे भी उत्तर लिख सकते हैं कि Samajshastr दो शब्दों से मिलकर के बना, समाज सोशल लागत, इस प्रकार से परिभाषा शुरुआत में बता दें। उसके बाद में बता दीजिएगा कि हम जो है उन्नीस सौ जो है बात की जाए अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में, तो अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में इसको Samajshastr के नाम से Sociology नाम दिया गया, और किसने दिया, तो अगस्त कॉम्टे ने दिया। ठीक, ये सब पूरा बता दीजिएगा, हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखो भाई, अगला प्रश्न आपसे पूछा गया, दूसरा नंबर प्रश्न क्या है कि समुदाय और समिति में क्या अंतर होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम्स में आ सकता है। जो है समुदाय और समिति में क्या अंतर होता है। तो सबसे पहले आपको जानना होगा कि समिति क्या होती है और समुदाय क्या होता है, दोनों की परिभाषा आपको बता दीजिए ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। समिति क्या होती है और समुदाय क्या होते हैं, इनको आपको पढ़ना परम आवश्यक होता है। दोनों की विशेषताओं को और इन सभी चीज़ों को बता दे रहा हूँ ताकि आप जो है आसानी सुनिएगा और बड़ी ही तेज़ी के साथ हम बढ़ेंगे। तो आपका एक प्रकार से RivisionClass है, ठीक है। तो आप लोग जो है देख लीजिएगा। समुदाय की परिभाषा अगर बात की जाए तो समुदाय की बात की जाए तो समुदाय जो होता है लैटिन भाषा के कॉम और म्यूनिस का जो है एक प्रकार से, जब हम कॉम और म्यूनिस, कॉम और म्यूनिस दोनों लैटिन भाषा के शब्द हैं और दोनों के मिलने से क्या बनता है, आपका क्या बनता है भाई, कॉम और म्यूनिस से क्या बनता है आपका जो है कम्युनिटी बनता है। कम्युनिटी को हिंदी में समुदाय कहते हैं। ठीक, बात की जाए तो टुगेदर मतलब कि जो है इसका जो कॉम मतलब होता है उसका मतलब होता है टुगेदर। कॉम का माने क्या होता है टुगेदर, अर्थात साथ साथ या एक साथ। और जो है आपका म्यूनिस माने होता है सर्विंग अंग्रेजी में, और सर्विंग माने होता है सेवा करना। ओके, तो साथ साथ मतलब सेवा करना, साथ साथ मिलकर सेवा करना, ये क्या होता है, इसी को हम समुदाय या कम्युनिटी कहते हैं। लेकिन इतने मात्र से समाजशास्त्रीय लोग समाजशास्त्री नहीं मानते हैं कि हाँ ये परिभाषा इसकी सही होगी, तो इसीलिए अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग परिभाषा दी है। जैसे कि मेंजर महोदय कहते हैं कि एक समाज जो कि एक निश्चित भूभाग पर रहता है वही समुदाय कहलाता है। क्या आप लिख देखिए, बड़ी सही मतलब अच्छी परिभाषा है, बड़ी सस्ती परिभाषा है क्या कि एक समाज, एक ऐसा समाज जो कि एक निश्चित भूभाग में रहता हो और उसी को हम समुदाय कहते हैं। बड़ी सिंपल सी परिभाषा है कि मतलब कि एक ऐसा समाज जो कि एक निश्चित भूभाग में रहता हो और उसी पे अपना सामान्य जीवन व्यतीत कर ले जाए, वही समुदाय होता है। ठीक, और एक व्यक्ति है किंग्सले डेविस। किंग्सले डेविस क्या कहते हैं भैया? किंग्सले डेविस मुन्नवा कहते हैं कि समुदाय जो है, भाई साहब कहें कि किंग्सले डेविस कि समुदाय जो है सबसे छोटा वह क्षेत्रीय समूह होता है, अर्थात सम, समाज का जो समूह होता है वो एक प्रकार से समुदाय का सबसे छोटा समूह होता है। कौन? आपका कौन? समुदाय। समुदाय सबसे छोटा वह क्षेत्रीय समूह होता है जिसके अंतर्गत सामाजिक जीवन के सभी पहलू आ जाते हैं। सामाजिक जीवन के सभी पहलू कहने का मतलब है कि जीवन जीने की शैली, क्रियाविधि, ये तमाम सारी चीज़ें कि व्यक्ति कैसे रहता है, क्या क्या। समुदाय कहने का मतलब ये कोनो कबीला है, अब वो कबीला जो है मान लेते हैं किसी समान उद्देश्य के लिए, जीवन की किसी निश्चित उद्देश्य के लिए नहीं, किसी समान उद्देश्य के लिए कहीं पर बस जाता है और पूरा का पूरा जीवन जो है वहीं पर बसा रहता है और समान उद्देश्य की पूर्ति में पूरा का पूरा उसका जीवन निकल जाता है कि निश्चित भूभाग में हो, उसके अंदर सामुदायिकता पाई जाती हो, ये तमाम सारी चीज़ें इसकी विशेषता है, तो वो समुदाय होता है। समुदाय की विशेषताओं की बात की जाए तो समुदाय का स्वतः जन्म होता है, समुदाय स्वतः ही स्वतः निर्मित होता है और अस्थानीयपन होता है। इसका क्या होता है, सॉरी अस्थायीपन होता है, अर्थात ये भागते नहीं इधर उधर कि हाँ आज को यहाँ है कल को उधर चले गए, ऐसा नहीं है। ठीक, इनका अस्थायीपन होता है। तीसरी बात कि इनका विशिष्ट नाम होता है, समुदाय का अपना पर्सनल नाम होता है कि फलाना समुदाय, दूसरा समुदाय, ये सब। ठीक, समुदाय आप देख सकते हैं, समुदाय मूर्तता होती है समुदाय में। ठीक है, आप देख समुदाय को देख सकते हैं, ठीक, समाज को नहीं देख सकते, समाज अमूर्त होता है लेकिन समुदाय जो होता है आपका मूर्त होता है। ठीक, और इस समाज जो समुदाय होता है इसके व्यापक अर्थ होते हैं, संकीर्ण उद्देश्य नहीं होता इसका, व्यापक उद्देश्य होता है। व्यापक उद्देश्य मतलब कि बहुत ज़्यादा उद्देश्य होता है। जीवन की जो सामान्य उद्देश्य है कि पढ़ाई लिखाई भी करनी है और जो है नौकरी भी करनी है, आगे चल करके अपने जो है बच्चों को अच्छे तरीके से शिक्षा भी दिलवानी है और मतलब उनका पालन पोषण करना है, रोटी कपड़ा मकान देखना है, इसी प्रकार खेती करनी है, तमाम प्रकार के जो उद्देश्य होते हैं, जो सामान्य उद्देश्य होते हैं जीवन के निश्चित तौर पर, उन सभी उद्देश्यों की पूर्ति करने में लगा रहता है। इसीलिए इसका जो उद्देश्य होता है वो व्यापक होता है, ये बात ध्यान रखेंगे। छठवीं बात है कि सामान्य जीवन ये लोग व्यतीत करते हैं। सातवीं बात है कि सामान्य नियम की व्यवस्था होती है समुदाय की। ठीक है, और आठवीं है कि ये आत्मनिर्भर होते हैं, इनमें समुदाय में समुदाय के लोग आपस में ही आत्मनिर्भर होते हैं, उसी में वो जी खा लेते हैं, उसमें किसी दूसरे समुदाय की आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन आज के वर्तमान परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो ये आत्मनिर्भरता जो कहीं ना कहीं पे पराश्रितता पर जो है चेंज हुई है, अर्थात आत्मनिर्भरता थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत कम हुई है, चूँकि दूसरे समाजों पर या दूसरे समुदायों पर इनका निर्भरता थोड़ी सी बढ़ी है पहले की तुलना में। ठीक, इसकी अनिवार्य सदस्यता होती है। ऐसा नहीं कि आप जो है चाहे तो जो है इसका समुदाय का सदस्य बन सकते हैं, नहीं बन सकते हैं। इसका सदस्य आपको बनना है। अगर आपने उस समुदाय में जन्म लिया है तो उस समुदाय के सदस्य आप हो गए हो, ठीक है। ये बात ध्यान रखेंगे। सब या ये समुदाय होता है, समुदाय के बारे में हमने बता दिया। अब रही बात समिति की, समिति क्या होती है इसको समझ लेते भाई। समिति क्या होती है इसको आपको बता दें। संस्था क्या होती है इसको बता दें। संस्था की बात की जाए तो इन सभी को लेकर के बता दूँ आपको एक कि मेरा जो है एक LikhitModelPaper, मतलब कि एक LikhitModelPaper बोल रहा हूँ, वो तो पड़ा हुआ है। आपको बता दें कि इससे पहले एक वीडियो मेरा पड़ा हुआ है जो कि महासंग्राम वीडियो के नाम से है। महासंग्राम वीडियो लगभग तीन घंटे का है और उस तीन घंटे वाली वीडियो आप लोग जरूर जा करके देख लीजिए, जिनका पेपर लिखित होना है वो जा करके देख लीजिएगा। ऑब्जेक्टिव वाले भी देख सकते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा जानकारी उसमें दी गई है। उसमें हमने समुदाय क्या है, समिति क्या है, संस्था क्या है, इन सभी के बारे में बता दिया ऑलरेडी। तो आप उस वीडियो को देख करके आसानी से अपने चीज़ों को पर्याप्त कर सकते हैं और अपनी जानकारी को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हालांकि संस्था के बारे में बता दे रहा हूँ एक बात। संस्था जो होती है संस्कृत भाषा के सम प्लस आस्था के योग से बना हुआ है। सम का अर्थ होता है एक साथ और आस्था माने होता है बैठना, ठीक। तो ये बात ध्यान रखेंगे। इस प्रकार से संस्था का शाब्दिक अर्थ होता है एक साथ बैठना, अर्थात व्यक्तियों के एक साथ बैठने का बोध संस्था से होता है, परंतु समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से संस्था का अर्थ इससे बड़ा होता है, इससे विकसित होता है, जिसे हम निम्न विद्वानों के अनुसार समझ सकते हैं। जैसे कि बात की जाए, चार्ल्स कूले महोदय कहते हैं कि संस्था सामाजिक विरासत के रूप में किसी मतलब कि संस्था जो है सामाजिक विरासत के रूप में स्थापित किसी महत्वपूर्ण आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए बनाया गया सामूहिक व्यवहारों का जटिल संगठन होता है। अर्थात जो समुदाय होता है ये स्वतः इसका जन्म होता है, लेकिन संस्था जो होती है इसको हम लोग बनाते हैं। कहने का मतलब ये कि कोई निश्चित उद्देश्य हुआ उसकी पूरी, या कोई समान उद्देश्य हुआ, उस समान उद्देश्यों की पूर्ति के लिए हम लोग जो है इसको स्थापित करते हैं, सामाजिक विरासत के रूप में इसको हम स्थापित करते हैं, और ये जो होता है एक प्रकार से <clears throat> वो कार्य करने में हमारी मदद करता है। तो संस्था एक प्रकार से ये होती है, ठीक। संस्था में क्या होता है भाई, संस्था की विशेषताओं की बात की जाए तो सांस्कृतिक व्यवस्था में जो प्रमुख स्थान होता है, इसकी एक धारणा होती है, सुपरिभाषित उद्देश्य होता है इसका कि मतलब कि क्या करना है उसका उद्देश्य पहले तय होता है। अमूर्त प्रकृति होती है, मतलब संस्था भी आप देख देख नहीं सकते, संस्था दिखाई नहीं पड़ती, ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। और सामूहिक स्वीकृति होती है, ढांचा इसका होता है, अस्थायित्व होता है, सांस्कृतिक उपकरण होते हैं इसमें, परंपराएं होती हैं संस्था में, ठीक, और प्रतीक होते हैं, संस्था का हस्तांतरण होता है अपना। तो ये चीज़ें क्लियर हो गई आपकी। तो ये संस्था होगी। अब समिति की बात की जाए, समिति क्या होती भाई, समिति की बात की जाए तो समिति की बात की जाए, समिति भी एक निश्चित उद्देश्य के लिए, समिति को अंग्रेजी में एसोसिएशन कहते हैं। और समिति की बात की जाए तो समिति माने कि जब कुछ व्यक्ति संगठित होकर के संगठित रूप से सोच विचार करके कोई चीज़ करे, मतलब कि कोई कुछ उद्देश्य की पूर्ति करनी हो, जैसे कि दुर्गा पूजा मान लेते करवाना हुआ, तो दुर्गा पूजा करवाने के लिए सब लोग इकट्ठा होंगे, बैठेंगे और एक समिति बनाएंगे कि हाँ ये दुर्गा पूजा समिति बन गई, तो उसी को हम समिति कहते हैं। तो आप क्या लिखेंगे कि जब कुछ व्यक्ति संगठित होकर के संगठित रूप से सोच विचार करके एक कुछ या फिर एक या फिर कुछ उद्देश्यों की पूर्ति के लिए आपस में मिल करके एक संगठन को जन्म देते हैं, तो उसी समूह या संगठन को हम समिति कहते हैं। ये बात जो है परिभाषा के तौर पर आप लिख सकते हैं। मैकाइबर और पेज कहते हैं कि समाज मतलब कि सामान्य रूप से किसी एक, क्या कहा मैकाइबर और पेज ने, मैकाइबर और पेज महोदय ने कहा, मेरे प्यारे दोस्तों क्या कहा मैकाइबर और पेज महोदय ने, मैकाइबर और पेज महोदय ने कहा कि सामान्य उद्देश्य, क्या बताया मैकाइबर और पेज ने, सॉरी मैकाइबर पेज ने कहा कि सामान्य रूप से किसी एक हित या कुछ हितों की प्राप्ति के लिए निर्मित संगठन को हम समिति कहते हैं। बोगाडर्स कहते हैं कि समिति प्रायः किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए लोगों का मिलकर के कार्य करना होता है। तो ये सब एग्जाम से पूछ सकता है, आपसे समिति की विशेषताएं पूछ सकता है। तो क्या विशेषताएं होती समिति की? समिति में मूर्त संगठन होता था, समिति को आप देख सकते हैं, ठीक। समिति जानबूझ करके स्थापित की जाती है, दूसरी विशेषता। तीसरी विशेषता, समिति के निश्चित उद्देश्य होते हैं कि क्या करना है, दुर्गा पूजा करवानी, इसके लिए समिति बनाई हमने, तो ये निश्चित उद्देश्य होता है। चौथी बात है कि ऐच्छिक सदस्यता होती है इसमें, ठीक है। उसके बाद में औपचारिक संगठन होता है। औपचारिक माने कि एक कानूनी स्वीकृति मिलती है समिति को, ऐसा नहीं कि समिति आप बना ले और कानून को पता ना हो, तो कानून की स्वीकृति होती है, औपचारिक संगठन होता है, ठीक। छठवीं विशेषता की अस्थायी प्रकृति होती है, समिति जो होती है अस्थायी नहीं होती, कभी भी भंग हो सकती है, बात ध्यान रखेंगे। जैसे कि जो निश्चित उद्देश्य था उसका, उस उद्देश्य की पूरी दुर्गा पूजा खत्म हुआ, समिति बिखर गई, समिति खत्म हो गई, ठीक। लेकिन समुदाय जो होता है वो खत्म नहीं होता है, जो संस्था होती है ये भी नहीं खत्म होती, ये भी चलती रहती है। अस्थायी प्रकृति, अस्थायी प्रकृति मतलब कि समुदाय की अस्थायी प्रकृति होती है। आ, समाज की बात, उसकी बात की जाए, बोले अभी हमने क्या बताया था, संस्था, संस्था की अस्थायी प्रकृति होती है, लेकिन समिति जो होती है उसकी अस्थायी प्रकृति होती है, ये बात ध्यान रखेंगे। एक निश्चित संरचना होती है समिति की, ये बात भी ध्यान रखेंगे। तो इस समिति के बारे में हमने बता दिया, ओके, तो क्लियर हो गया। अब अंतर आपसे पूछा गया है, अंतर आपसे क्या पूछा गया भाई, अंतर आपसे पूछा गया कि समिति और समुदाय में क्या अंतर होता है। बड़ा ही अच्छा प्रश्न है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि समिति और समुदाय में क्या अंतर होता है। मैं आपको बता दे रहा हूँ कि समिति और समुदाय में क्या अंतर होता है। फटाफट से आप लोग लिखने का प्रयास करेंगे। हमने सोचा कि क्यों ना आपको तरी, अच्छे तरीके से समझा दिया जाए। तो समिति और समुदाय में अंतर आप लोग दिखिए, सुनिएगा। पहला अंतर आप लिख सकते हैं कि समुदाय जो होता है, पहला अंतर, समुदाय एक साधन है क्योंकि वह अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति स्वयं करता है, ठीक। जबकि समिति क्या होती है, एक साधन है, मतलब कि समुदाय एक साध्य होता है। समुदाय एक साध्य होता है क्योंकि वह अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति स्वयं करता है, जबकि समिति जो होती है एक साधन होती है जिसके माध्यम से व्यक्ति लोग जो होते हैं या हम लोग जो होते हैं अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति समिति के माध्यम से करते हैं, जबकि समुदाय जो होता है अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति खुद ही करता है, इसलिए वो साध्य होता है। तो समुदाय साध्य है और समिति क्या है, साधन है। समिति के माध्यम से हम अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, लेकिन समुदाय जो होता है अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति स्वयं करता है, इसलिए आत्मनिर्भर होता है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो पहला अंतर।
दूसरा अंतर क्या हो सकता है आपका? दूसरा अंतर आपका होगा, फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा जितने भी लोग देख रहे हो, बड़ा ही आसानी से आपके समझ में आ रही होंगी बातें, निश्चित तौर पर आपको सारे मुद्दे क्लियर हो रहे होंगे आपके। देखिए दूसरा अंतर क्या है भाई, दूसरा अंतर आप लिखेंगे कि समुदाय जो होते हैं, समुदाय अस्थायी प्रकृति के होते हैं, जबकि समिति जो होती है अस्थायी प्रकृति की होती है। अर्थात समुदाय कभी भंग नहीं होता, समुदाय निश्चित मतलब कि समुदाय जो होता है अपने समान उद्देश्यों की पूर्ति के लिए किसी निश्चित धरातल पर अपना पूरा का पूरा जो है एक प्रकार से जीवन और दो तीन जीवन बिता देता है। कहने का मतलब ये है कि समुदाय की प्रकृति अस्थायी होती है, वो भंग नहीं होती, जबकि जो समिति होती है उसकी प्रकृति अस्थायी होती है, अर्थात समिति भंग हो जाती है। निश्चित उद्देश्यों की पूर्ति जब हो गई तो समिति आपकी भंग हो गई। समझ में आ रही बातें? फटाफट से वीडियो को शेयर कर दीजिएगा सभी दोस्तों के पास अपने। चलिए ये हो गया। तो आप आगे लिख सकते हैं कि समुदाय जो होता है, तीसरी बात कि समुदाय की स्थापना किसी विशेष उद्देश्य को ध्यान में रख करके नहीं की जाती है, जबकि समिति की स्थापना एक निश्चित उद्देश्य को ध्यान में रख करके की जाती है, ये बात ध्यान रखेंगे। और उद्देश्य की पूर्ति पर समिति को समाप्त कर दिया जाता है। ठीक, चौथा आप लिख सकते हैं अंतर क्या लिख सकते हैं कि समुदाय का स्वतः विकास होता है, समुदाय का स्वतः जन्म होता है। क्या? समुदाय का स्वतः विकास होता है, जबकि समिति की स्थापना जानबूझकर या सोच विचार करके हम लोग करते हैं। ठीक, ये बात क्लियर हो गई। पांचवी पांचवा अंतर आप देख सकते हो भैया, पांचवा अंतर का है, पांचवा अंतर ही है कि जो समुदाय होता है ना, समुदाय का सदस्य व्यक्ति अपने जन्म के साथ ही बन जाता है। जैसे पैदा हुआ लड़कवा तुरंत जो है समुदाय सदस्य हो गया, लेकिन समिति जो होती है उसकी सदस्यता लेने के लिए आप सदस्यता उसकी लेते हैं, चाहे तो आप समिति के सदस्य बन सकते हैं और चाहो तो ना ही बन सकते हो, कोनो मन दिक्कत ना ही है, कोनो जबरदस्ती जोर जबरदस्ती आपके साथ कोनो ना करे। ठीक, कहा एक मतलब ये है मेरे प्यारे दोस्त कि समिति जोन होती वह का जानबूझ के बनावा जात है और जो समुदाय होता है वो अपने बन जात है। ठीक, और जैसे आप समुदाय में आप पैदा हुए किसी, मतलब कि आप जब पैदा होंगे तो आप किसी किसी समुदाय में पैदा होते, किसी न किसी समुदाय में, तो उस समुदाय के सदस्य आप पैदा होते ही हो गए, लेकिन समिति की सदस्यता आपको लेने के लिए है तो आपका क्या करें पड़े भाई, समिति के लोगों से बातचीत करेंगे, भैया हमको भी कोषाध्यक्ष बना दो, नहीं हमको भी ये बना दो, तो ये चीज़ होती है। तो समिति समझ में आ गई, संस्था समझ में आ गई, लिख दो खूब बना के लिखना यार, कोनो दिक्कत नहीं, बहुत अच्छा नंबर मिलेगा, परेशान ना हो, टेंशन त्याग दो। SHUKLA STUDY POINT जब तक आपके साथ है निश्चित तौर पर आपकी कुछ भी नहीं पड़ा है, आसानी से एक एक दो दो वीडियो देख करके आप अच्छे तरीके से साठ साठ नंबर, साठ साठ परसेंट नंबर ला सकते हैं। आप देखें टॉप भी कर सकते हो आप यार, ऐसे सारे के सारे प्रश्न यही आएंगे, कोनो दिक्कत की बात नहीं, कहीं से कुछ पूछा ही नहीं जा सकता। ये बात आप ध्यान रखेंगे। जो बातें मैं वीडियो में बता रहा हूँ, चाहे जैसा भी प्रश्न समिति के बारे में कुछ भी प्रश्न पूछे, समुदाय के बारे में पूछे, संस्था के बारे में पूछे, समूह के बारे में पूछे, समाज के बारे में पूछे, सब आप बता देंगे। बस केवल ये वीडियो आप देख लीजिएगा, निश्चित तौर पर आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। अगर आपको और डाउट्स क्लियर करना है तो आप लोग तीन घंटे वाली वीडियो Sociology की देख लीजिएगा, निश्चित तौर पर सारे आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ओके, चलिए बात कर लेते हैं आगे। तो ये अंतर हो गए आपके, और भी अंतर आप लिख सकते हो। चौथा पांचवा अंतर क्या लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो भाई, ये हो गया ना, समिति की सदस्यता क्या होती है, ऐच्छिक होती है, जनजाति हमने बता दिया आपको, तो ये हो गया अंतर। ठीक, किसमें किसमें, समुदाय और समिति में। अगर आपसे पूछ लेता कि जो है समाज और समुदाय में क्या अंतर होता है, तब आप क्या बताते भाई, तो समाज में समुदाय में क्या अंतर होता है, इसको समझ लीजिए, समुदाय और समाज में क्या अंतर होता है। तो देखिए पहला अंतर क्या होता है, समुदाय और समा, समाज और समुदाय में क्या अंतर होता है, तो समाज का, समाज जो होता है, समाज का कर्मस्थल विशाल होता है, बड़ा होता है, और समाज जो होता है व्यापक धरातल पर काम करता है। जबकि बात की जाए समुदाय की, तो समुदाय का कर्मस्थल क्या होता है, सीमित होता है, और ये सीमित क्षेत्र में कार्य करता है, कम क्षेत्रों में कार्य करता है, इसका दायरा सीमित होता है, निश्चित होता है। जबकि समाज का कोई दायरा निश्चित नहीं होता है, और निश्चित भी होता है तो बहुत बड़ा होता है। ठीक, दूसरी बात क्या है, दूसरा अंतर, समाज जो होता है औपचारिक संबंधों पर आधारित होता है, जबकि समुदाय के संबंध जो होते हैं अनौपचारिक होते हैं। समुदाय के संबंध अनौपचारिक होते हैं, जबकि समाज का, समुदाय के संबंध अनौपचारिक और सम, समाज का जो समुदाय होता है वो औपचारिक होता है। अर्थात समाज के जो संबंध होंगे वो नियमावली के हिसाब से होंगे, क्रमबद्ध होंगे, जबकि समुदाय के कोई ऐसी बाउंडेशन नहीं होती है। तीसरी बात क्या है भाई, कि समाज में व्यक्ति अपने उद्देश्यों की पूर्ति करता है, और जबकि समुदाय में व्यक्ति के उद्देश्य जो होते हैं सीमित होते हैं। सम, समाज में व्यक्ति के उद्देश्य, अपने उद्देश्य की पूर्ति जो है, मतलब कि समाज में व्यक्ति जो होता है अपने उद्देश्य की पूर्ति करता है, जबकि समुदाय की बात की जाए तो समुदाय में व्यक्तियों के उद्देश्य जो होते हैं सीमित होते हैं, और वो एक प्रकार से बात की जाए तो वो करते हैं, समान उद्देश्य होते हैं उनके। चौथी बात यह है कि अ, समाज का कोई नाम नहीं होता कि समाज का कोई नाम हो, ठीक। इससे भौगोलिक विश्लेषण के द्वारा जो है जाना जाता है, जैसे कि भारतीय समाज हो गया, यूरोपीय समाज हो गया, ये सब समाज बोल सकते हैं। जबकि समुदाय का एक जो है मतलब नाम होता है, विशेष नाम होता है समुदाय का, और जैसे कि समुदाय का नाम, समुदाय के नाम से अपनापन बढ़ता है, सहयोग बढ़ता है, ये चीज़ें होती है। समुदाय का पर्टिकुलर अपना नाम होता है, लेकिन समाज का कोई नाम नहीं होता, ठीक। पांचवी बात क्या है, समाज में विभिन्न संस्कृति के लोग रहते हैं, अतः समाज विभिन्न संस्कृतियों का क्या होता है, विभिन्न संस्कृतियों का संगम स्थल होता है समाज। जबकि समुदाय की अपनी एक संस्कृति होती है निश्चित तौर पर, और ख़ास संस्कृति होती है, और उसी संस्कृति और उसी और उस, उस संस्कृति का विशेष नाम भी होता है। मतलब समाज की कोई अपनी संस्कृति नहीं होती, बहुत सारी संस्कृति रहती है उसमें, समाज में बहुत सारे लोग रहते हैं, बहुत सारी संस्कृति के, लेकिन समुदाय में पर्टिकुलर संस्कृति होती है, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। निश्चित तौर पर आपके समुदाय, समिति, ये सब आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, क्लियर हो गए होंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
निश्चित तौर पर आपकी सारी चीज़ें। समाज क्या होता है, समाज की विशेषताएं आपसे पूछ ले। समाज की बात की जाए, एक परिभाषा तो आपको रटी रटाई होगी, समाज सामाजिक संबंधों का जाल है, मैकाइवर पेज। ई बी रेयूटर की परिभाषा है कि समाज एक अमूर्त धारणा है जो एक समूह के सदस्यों के बीच पाए जाने वाले पारस्परिक संबंधों की संपूर्णता का बोध करवाती है, ये लिख सकते हैं आप, ठीक है। समुदाय की बात, समाज की बात की जाए तो सम, समाज की तमाम सारी विशेषताएं होती हैं, जैसे कि समाज सामाजिक संबंधों का जाल है पहली विशेषता। दूसरी विशेषता समाज की अनुभूति से ही समाज का जन्म होता है। तीसरी विशेषता प्रत्येक समाज में समानता अवश्य पाई जाती है। और चौथी विशेषता कि समाज में सहयोग और संघर्ष दोनों ही पाए जाते हैं, ठीक। पांचवी विशेषता कि प्रत्येक समाज की अपनी संस्कृति होती है। और छठवीं बात क्या है कि प्रत्येक समाज संगठन एवं विघटन का संकुल होता है। और उसके बाद में सातवीं बात क्या है कि समाज एक सार्वभौमिक अवधारणा होती है। ये चीज़ें आप बता सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होती है उसमें। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझने का प्रयास करते हैं। देखिए अगला प्रश्न तीसरा नंबर, क्या गांव एक समुदाय है? प्रश्न बड़ा ही अच्छा है, प्रश्न बड़ा ही अच्छा प्रश्न है। अगर आपसे पूछ ले कि क्या समुदाय एक गांव है, प्रश्न क्या है कि क्या गांव एक समुदाय है, क्या गांव एक समुदाय है, इसको कैसे लिखेंगे आप इसका उत्तर? तो आप लिखेंगे कि किसी भी समूह में, क्या लिखेंगे, किसी भी समूह को समुदाय मानने के लिए यह जानना आवश्यक होता है कि, क्या जानना आवश्यक होता है भैया, कि उस समूह की विशेषताएं तथा आवश्यक तत्व क्या होते हैं। ओके, यदि उस समूह की विशेषताएं समुदाय की विशेषताओं के समान ही होती हैं तो वह समूह समुदाय कहलाएगा। अर्थात ऐसा समूह जो कि समुदाय की विशेषताओं पर खरा उतरता है उस समूह को हम समुदाय कहते हैं। तो हम देखेंगे कि गांव में ऐसी चीज़ें होती हैं, अगर गांव में ऐसी समुदाय की विशेषताएं होंगी निश्चित तौर पर गांव में एक समुदाय होगा। ठीक, आइए देखते हैं भाई। तो चूंकि गांव का भी एक निश्चित भूभाग होता है और समुदाय का भी एक निश्चित भूभाग होता है, तो पहली विशेषता मिल गई। गांव का एक विशेष नाम होता है, तो जैसे मेरे गांव का नाम मोहनपुर है, तो इसी प्रकार से आप देखेंगे कि हर एक गांव का अपना नाम होता है, तो पर्टिकुलर नाम होता है, तो समुदाय का भी पर्टिकुलर नाम होता है। दो विशेषता मिल गई। तीसरी विशेषता, गांव जो होता है मानवों का समूह होता है, बिल्कुल, और समुदाय भी मानवों का समूह होता है, तो तीनों विशेषता मिल गई। चौथी विशेषता क्या है समुदाय की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता, हम की भावना। हम की भावना कि अगर कोनो समुदाय व्यक्ति के आपके कुछ कोई समुदाय के आप कोई व्यक्ति आपके समुदाय का है और उसको कोनो व्यक्ति मार रहा है, दूसरा व्यक्ति दूसरे समुदाय का, तो आप तुरंत जो है अपने समुदाय के व्यक्ति की तरफ से लाठी डंडा उठा लेंगे मारने के लिए उसको, ठीक। तो ये हम की भावना होती कि हाँ ये भाई मेरे हैं, हमारे हैं, ठीक। कहने का मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा लगाव होता है, तो हम की भावना उसी को कहते हैं, लगाव को, कि अपने समुदाय के लोगों में लगाव होता है परस्पर, एक दूसरे को बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं लोग, तो वो होता है हम की भावना। तो हम की भावना गांव में ही पाई जाती है। आपके गांव से अगर कोई दूसरा व्यक्ति दूसरे, दूसरे गांव का कोई आए, अभी कोनो मैच खेलने आ जाए तो अपने गांव वाले लोग ज़्यादा करेंगे, ठीक, अपने गांव को आगे बढ़ाना, तो ये चीज़ होती है। तो गांव में भी हम की भावना होती है और समुदाय में भी हम की भावना होती है, ठीक। आप आगे लिख सकते हैं कि गांव का भी स्वतः जन्म होता है और हम मतलब समुदाय का भी स्वतः जन्म होता है। गांव का भी सामान्य जीवन होता है, समुदाय का भी सामान्य जीवन होता है। गांव में आत्मनिर्भरता होती है, लोग एक दूसरे के जो है, मान लेते हैं आपके यहाँ आटा खत्म है, बाजार नहीं जाना चाहते तो आप बगल वाले के यहाँ से आटा मांग करके रोटी बना सकते हैं, आसानी से काम हो जाएगा। तो आत्मनिर्भरता भी होती है, अस्थायित्व भी होता है। गाँव कभी खत्म नहीं होता, समान उद्देश्य की पूर्ति के लिए जो है जीवन निकल जाता है, तो ये अस्थायित्व भी होता है। तो इसीलिए गाँव जो है एक प्रकार से विशुद्ध रूप से बात की है, विशुद्ध माने बहुत अच्छे तरीके से गाँव एक समुदाय होता है, ठीक। तो गांव कहाँ भैया, गांव एक समुदाय है। आप लिखेंगे कि गांव में समुदाय की सभी विशेषताएं और आवश्यकता तो निहित हैं, इसीलिए गांव एक समुदाय है। लिख सकते हैं ना। चलिए आगे देखते हैं। चौथा प्रश्न आपके समक्ष, विवाह के अर्थ को स्पष्ट कीजिए। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, विवाह के जो है अर्थ को स्पष्ट कीजिए। विवाह क्या होता है इसको बताना है आपको, फटाफट से बताने का प्रयास करें जितने भी लोग देख रहे हैं। विवाह क्या होता है, विवाह की बात की जाए, विवाह के अर्थ के बारे में पूछा रहा पूछा जा रहा है, तो विवाह की बात की जाए तो विवाह एक सामाजिक संस्था होती है। आप लिखेंगे कि जिसके माध्यम से व्यक्ति अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करता है, ठीक, ये बात ध्यान रखेंगे। जैसे कि विवाह का अर्थ अगर आपसे पूछा गया है तो क्या लिखेंगे कि विवाह का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, उद्धाह। विवाह जो होता है उद्धाह, इसका क्या होता है शाब्दिक अर्थ क्या होता है, उद्धाह। उधा माने होता है वधू अर्थात कन्या को वर के घर ले जाना, तो वधू को कन्या के घर ले जाना जो होता है ये विवाह होता है। अतः बात की जाए विवाह मान्यता प्राप्त तरीके से, क्या विवाह जो होता है मान्यता प्राप्त तरीके से स्त्री पुरुष की यौन संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति करने, उसे एक निश्चित ढंग से नियंत्रित करने व बच्चों को जन्म देने की व्यवस्था को ही हम विवाह कहते हैं। इतनी बात क्लियर हो गई। तो बच्चों के जन्म देने का उद्देश्य भी पूरा करता है विवाह, परिवार को बसाने का उद्देश्य पूरा करता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक। तो इसी को संस्था हम कहते हैं। वास्तव में विवाह जो है परिवार को अस्थायी रूप देने वाली एक संस्था होती है। विवाह को लेकर के अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग परिभाषाएं दी हैं। एक आध विद्वान की परिभाषा आप लिख देंगे, निश्चित तौर पर आपका काम हो जाएगा। जैसे कि एक व्यक्ति है बोगाडर्स, बोगाडर्स महोदय कहते हैं विवाह की परिभाषा को देते हुए कि विवाह स्त्रियों और पुरुषों को पारिवारिक जीवन में प्रवेश कराने वाली संस्था होती है। क्या विवाह जो होती है स्त्री और पुरुषों को पारिवारिक जीवन में प्रवेश कराने वाली क्या होती है, प्रवेश कराने वाली संस्था होती है, उसी को विवाह कहते हैं। जबकि गिलिन और गिलिन कहते हैं कि विवाह एक प्रजनन मूलक परिवार की स्थापना आ, क्या क्या होता है, संस्थापना का आ, समाज स्वीकृत तरीका होता है, ये बात होती है। विवाह की बात की जाए तो विवाह जो होते हैं जो है विवाह की बात की जाए तो विवाह की कई विशेषताएं होती हैं, जैसे कि सामाजिक सांस्कृतिक संस्था होती विवाह। विवाह संबंध के निर्धारक निर्धारण का आधार समूह की प्रथा या कानून होता है। एक समाज और दूसरे समाज में विवाह के रूप में भिन्नता देखी जा सकती है। परिवार का निर्माण तथा संतानों की वैधता प्रदान करने का कार्य भी विवाह संस्था के द्वारा ही हम लोग करते हैं। तो ये चीज़ें हैं। विवाह का उद्देश्य क्या होता है, अगर आपसे पूछे ई एम आप जो है मैरिज या विवाह का उद्देश्य क्या होता है, विवाह का उद्देश्य होता है, पहला उद्देश्य यौन इच्छाओं की पूर्ति करना, जैसे जो सेक्स वाली फीलिंग होती है उसको जो है पूरी तरीके से करवाना, ठीक है, विवाह का उद्देश्य होता है पहला। दूसरा उद्देश्य क्या होता है भाई, परिवार की स्थापना करना, ठीक, तो परिवार उसी से होगा। तीसरी बात है कि वैध संतानों की उत्पत्ति विवाह के माध्यम से ही होता है। अगर कोनो व्यक्ति विवाह से पहले किसी को संतान प्राप्ति हो जाती तो उसको समाज वैध नहीं मानेगा, उसको अवैध संतान या फिर नाजायज़ औलाद बोला जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि विवाह का उद्देश्य क्या होता है, वैध संतानों को उत्पत्ति करवाना। चौथा इसका उद्देश्य होता है नैतिक गुणों का विकास करना बच्चे के अंदर। पांचवा होता है धार्मिक एवं सांस्कृतिक उद्देश्यों की पूर्ति। छठवां उद्देश्य होता है सांस्कृतिक हस्तांतरण, मतलब संस्कृति जो होती है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित होती है और विवाह एक संस्कृति ही है जो कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित होती है, ये चीज़ें हैं। सातवीं क्या होती है, आर्थिक सहयोग। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे, आर्थिक सहयोग भी विवाह का उद्देश्य होता है, ये बात ध्यान रखेंगे। विवाह कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि एक होता है मोनोगेमी यानी एक विवाह। विवाह के प्रकार पूछे तो विवाह आपके कितने प्रकार होते हैं भाई, विवाह आपके जैसे कि एक तो पति पत्नी की संख्या के आधार पर हम बांट सकते हैं और एक जो है यौन संबंधी सीमाओं के आधार पर। तो पति पत्नी की संख्या के आधार पर बात की जाए तो एक विवाह होता है एक, ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। दूसरा जो विवाह होता है आपका उसको बहुविवाह कहते हैं यानी पोलोगेमी मतलब पोलीगेमी। और जो तीसरा विवाह होता है आपका, जो तीसरा विवाह होता है मेरे प्यारे दोस्तों, उसकी बात की जाए तो वो आपका कौन सा विवाह होता है, जैसे कि पोलोगेमी के बाद में कौन सा विवाह होता है आपका। अब पोलोगेमी बहुत बड़ी टॉपिक है एक प्रकार से बात की जाए, पोलोगेमी बहुत बड़ी टॉपिक है। इसमें आप देखेंगे जैसे कि अगर हम बात की जाए बहुविवाह की तो बहुविवाह में आपका बहुपद विवाह और बहुपत्नी विवाह होता है, भ्रातुक बहुपद विवाह होता है, अभ्रातुक बहुपद विवाह होता है, ठीक, ये सब चीज़ें होती है। बहुपद विवाह की कई चीज़ें होती हैं, बहुपद विवाह के कारण कई प्रकार की चीज़ें, बहुपद विवाह के दोष, अब इन सभी को हमने ऑलरेडी पढ़ा रखा है तो आप लोग उसको देख लीजिएगा। विवाह के बारे में विवाह वाला चैप्टर उसमें हमने बता दिया है, ठीक। विवाह और दूसरा जो विवाह होता है यौन संबंधी सीमाओं के आधार पर विवाह, वो विवाह बात की जाए तो वो कितने प्रकार का होता है, वो भी आपका लगभग तीन प्रकार का होता है। एक अंतर विवाह होता है यानी कि इंडोगेमी, और दूसरा होता है बहिर्विवाह अर्थात एक्सोगेमी, और तीसरा होता है अंतर्जातीय विवाह अर्थात इंटरकास्ट मैरिज। ओके, ये तीन विवाह होते हैं, ठीक। तो ये बात ध्यान रखिए, विवाह के बारे में हमने आपको बातें बता दी, कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए। ओके, अगर आपसे ही पूछे हिंदू विवाह की अर्थ परिभाषा बताइए तो हिंदू विवाह डॉक्टर के एम कपाड़िया हिंदू विवाह के बारे में कहते हैं कि हिंदू विवाह क्या है, एक संस्कार होता है। हिंदू मैरिज is a जो है क्या है, सेक्रेट, मतलब एक, एक प्रकार से स्कैरमेंट। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये हिंदू विवाह के बारे में है, तो ये आपसे पूछा सकता है एग्जाम से, तो आप आसानी बता दीजिएगा। अगला प्रश्न पांचवा नंबर देखेंगे। पांचवा नंबर प्रश्न, शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं क्या है। शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई। शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं क्या है। शिक्षा के बारे में अगर आपसे एग्जाम से प्रश्न पूछे अर्थ परिभाषा, तो उसको भी बता दीजिए आपको कि शिक्षा की बात की जाए तो जो है महात्मा गांधी कहते हैं शिक्षा की परिभाषा को देते हुए कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बच्चे के शरीर, मन और आत्मा में विद्यमान सर्वोत्तम गुणों का सर्वांगीण विकास करना होती शिक्षा। ओके, पेस्टालॉजी कहते हैं प्रोफेसर पेस्टालॉजी कि शिक्षा मनुष्य को समस्त सहज शक्तियों का स्वाभाविक समा मतलब कि सामंजस्य युक्त और प्रगतिशील विकास करवाना होते हैं। शिक्षा वही होती है। शिक्षा के द्वारा क्या होता है भाई, शिक्षा के द्वारा बात की जाए तो शिक्षा अधिक आयु के लोगों द्वारा ऐसे लोगों के प्रति की जाने वाली क्रिया होती है जो अभी सामाजिक जीवन में प्रवेश करने के योग्य नहीं है। इसका उद्देश्य शिशु में उन बौद्धिक, भौतिक और नैतिक विशेषताओं का विकास करना होता है जो कि उसके लिए संपूर्ण समाज और पर्यावरण में वो अनुकूलन कर सके। तो वही चीज़ होती है शिक्षा। शिक्षा का मतलब होता है कि जिससे आप क्या हो, जो आपके अंदर जो फीलिंग्स हैं उनको आप बाहर निकाल सकें, आपके अंदर जो ज्ञान है उसको आप बाहर निकाल सके। शिक्षा होती है, शिक्षा के माध्यम से आप एक दूसरी चीज़ों को जानते हैं। शिक्षा के द्वारा बात की जाए तो लोग एक दूसरे की बात बातों को करते हैं और मतलब शिक्षा के द्वारा ही हम हम और आपका संबंध स्थापित होता है। शिक्षा के कई उद्देश्य होते हैं, कई विशेषताएँ होती हैं। अब विशेषताओं की बात की जाए शिक्षा की विशेषताएँ, तो मैं शिक्षा कई प्रकार की होती है, वो भी चीज़ें होती हैं। शिक्षा के कई कार्य भी होते हैं। समाजीकरण में शिक्षा महत्वपूर्ण योगदान देती है। बौद्धिक विकास करना हुआ, नैतिक गुणों के विकास में शिक्षा महत्वपूर्ण योगदान देती है अपनी, और संस्कृति का हस्तांतरण हुआ तो शिक्षा का भी भूमिका होती है। सामाजिक अनुकूलन में सहयोग प्राप्त करवाती है शिक्षा। मानव को सभ्य और जो है सुसंस्कृत बनाने में भी शिक्षा का ही योगदान होता है। आर्थिक जीवन को संरक्षण प्रदान करने का योगदान भी शिक्षा के द्वारा ही दिया जाता है। तो ये कई चीज़ें हैं। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे शिक्षा के बारे में हमने आपको तमाम सारी चीज़ें बता दी। आगे बढ़ते हैं और इन मुद्दों को हम समझने का प्रयास करते हैं। आखिरकार जो है और भी प्रश्न क्या आपसे बन सकते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आप लोग उसको समझने का प्रयास करेंगे भाई, उसको समझने का प्रयास करेंगे। जितने भी लोग देख रहे हैं फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। प्रश्न क्या पूछा गया आपसे, प्रश्न पूछा गया है मेरे प्यारे दोस्तों, प्रश्न आपसे पूछा गया कि शिक्षा के उद्देश्य बताइए, मतलब कि क्या विशेषताएं बताइए ना। शिक्षा की विशेषताएं पूछा गया तो पहली विशेषता आप क्या लिखेंगे भाई, पहली विशेषता आप लिखेंगे कि शिक्षा विकास की निरंतर चलने वाली क्या होती है, सामाजिक प्रक्रिया होती है। क्या? शिक्षा विकास की निरंतर चलने वाली सामाजिक प्रक्रिया होती है। दूसरी विशेषता क्या, शिक्षा के अंतर्गत कई विधियां अंतर्निहित होती हैं। तीसरी विशेषता, शिक्षा की प्राप्ति से न केवल मनुष्य के व्यक्तित्व, अर्थात व्यक्तित्व में क्या आता है आपका शारीरिक व्यक्तित्व हो गया, बौद्धिक, नैतिक, ये सारे के सारे जो है व्यक्तित्व के अंतर्गत ही आते हैं। इन सभी दशाओं का उत्कर्ष होता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, तो क्या बताया हमने, हमने आपको क्या बताया मेरे प्यारे दोस्त, हमने आपको बताया कि शिक्षा की प्राप्ति से न केवल मनुष्य के व्यक्तित्व का उत्कर्ष होता है बल्कि सामाजिक सांस्कृतिक जीवन का भी जो है बहुत आगे बढ़ता है उसका जीवन। तो ये होता है तीसरा उद्देश्य। चौथा उद्देश्य क्या लिख सकते हो आप कि शिक्षा से अतीत एवं वर्तमान दोनों ही संस्कृतियां जीवित रहती हैं। पांचवी चीज़ क्या लिख सकते हो इसकी विशेषता कि अपनी संतति को शिक्षा द्वारा ही सम्यक रूपेण शिक्षित किया जा सकता है। अर्थात जो आपकी चीज़ें होती हैं, आपकी जो संतानें होती हैं या फिर आपको जो पीढ़ी आगे बढ़ानी है तो आपकी संतानों को भी शिक्षा के द्वारा ही तमाम अपनी संस्कृति के बारे में जो रूढ़ियाँ परंपराएं हैं आपके समाज की वो आप उसको देते हैं। ठीक, छठवीं विशेषता क्या हो सकती है, शिक्षा मानव को विभिन्न प्रकार के पर्यावरणों में सामंजस्य स्थापित करने में सहायता प्रदान करती है। तो ये बात हो गई। तो जैसे कि हम प्रश्नों के उत्तर जो आपको बता रहे हैं, ये चाहे आपकी परीक्षा जो है ऑब्जेक्टिव हो चाहे लिखित हो, सभी के लिए महत्वपूर्ण है। उसके साथ ही साथ आपको बता दूं कि ये चाहे जो प्रश्न का उत्तर हमने बताया, ये अति लघु उत्तरीय प्रश्न के उत्तर पूछे जाएं, चाहे लघु उत्तरीय के पूछे जाएं, चाहे दीर्घ उत्तरीय के पूछे जाएं, आप आसानी से उनके उत्तर लिख सकते हो। इतना मैं मटेरियल आपको बता दे रहा हूँ। ओके, आपका रिवीजन हो रहा हो जा रहा है, आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा तो एक बार वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा। ओके, और भी अगर आपको वीडियोस देखनी है तो मध्यकालीन इतिहास का मैं जल्द ही दे दूंगा, तो आप लोग परेशान मत होइएगा उसके लिए। हिंदी का ऑब्जेक्टिव वाला मॉडल पेपर पड़ा हुआ पहले से, उसको देख लीजिएगा। ओके, आगे देखते हैं। अगला प्रश्न छठवां नंबर प्रश्न है कि संस्कृति की परिभाषा दीजिए। संस्कृति क्या होती है भाई? संस्कृति, संस्कृति की परिभाषा दीजिए। ठीक है, संस्कृति की परिभाषा आपसे पूछी गई, बड़ी ही अच्छी परिभाषा है। संस्कृति के बारे में बताने का प्रयास करें सभी लोग। संस्कृति होती क्या है, संस्कृति क्या है, सभ्यता क्या है, ये एग्जाम से प्रश्न पूछा जा सकता है आपसे। संस्कृति की परिभाषा, संस्कृति मतलब होता है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरण करने को संस्कृति कहते हैं। बात ध्यान रखेंगे। संस्कृति जो होती है आपकी, संस्कृति क्या होती है? संस्कृति भौतिक भी होती है, अभौतिक भी होती है। जैसे कि आपकी कल्चर जिसको कहते हैं आप कल्चर, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। आप कल्चर में बात की जाए संस्कृति, आप कई चीज़ जैसे कि आपकी जो वस्तुएं हैं ना, सब भौतिक संस्कृति हैं। जितनी वस्तुएं, कापी, किताब, टीवी, पंखा, फ्रिज, कूलर, वॉशिंग मशीन, कपड़ा वपड़ा जितना सब है, ये सब आपकी भौतिक संस्कृति है। ठीक है, ये सब आपकी कैसी भौतिक संस्कृति है। तो आपको बता दी जाए कि संस्कृति क्या होती है। संस्कृति बात की जाए भौतिक संस्कृति और अभौतिक संस्कृति दो होती है, हमने आपको बता ही दी। भौतिक संस्कृति और अब अभौतिक संस्कृति के बारे में अभी हम भौतिक संस्कृति को अंग्रेजी में मटेरियल कल्चर कहते हैं और अभौतिक को नॉन मटेरियल कहते हैं। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। तो भौतिक संस्कृति मूर्त होती है, अभौतिक संस्कृति कैसी होती है, अमूर्त होती है। ठीक, अभी मैं इसके अंतर को भी बता दूंगा आपको। हालांकि मैं भौतिक जो संस्कृति मतलब कि जो संस्कृति होती है इसके बारे में आपको बता दूं कि संस्कृति होती क्या है, संस्कृति की परिभाषा आप कैसे लिखेंगे। संस्कृति की परिभाषा विभिन्न विद्वानों ने अलग अलग तरीके से दी है, हालांकि मैं आपको वैसे बता दे रहा हूँ। संस्कृति की बात की जाए तो संस्कृति की परिभाषा को देते हुए एक व्यक्ति हैं, उनका नाम है बोगाडर्स। बोगाडर्स महोदय बड़ी अच्छी परिभाषा देती है संस्कृति की, और कहा बोगाडर्स महोदय ने कि संस्कृति जो होती है किसी समूह के, क्या संस्कृति किसी समूह के कार्य करने व सीखने की समस्त विधि को हम संस्कृति कहते हैं। क्या समस्त विधियों को, किसके, जो समूह किसी समूह में कार्य करने की सीखने वाली जो विधियां होती हैं उन्हीं विधियों को हम क्या कहते हैं, संस्कृति कहते हैं। जबकि मैलिनोवस्की महोदय कहते हैं कि संस्कृति मानव का हस्त उद्योग है। क्या? संस्कृति मानव का हस्त उद्योग होता है तथा वह साधन जिसके मतलब जिससे वह अपने साध्यों को प्राप्त करता है उसी को संस्कृति कहते हैं। फिचर महोदय कहते हैं कि संस्कृति उन सभी समस्याओं का योग है जिसमें एक समाज के सभी सदस्य भाग लेते हैं। ये संस्कृति की परिभाषा हुई। संस्कृति की कई विशेषताएं होती हैं, जैसे कि बात की जाए पहली विशेषता संस्कृति मानव निर्मित होती है। दूसरी बात क्या होती है, मतलब मानव द्वारा बनाई जाती है। दूसरी बात है कि संस्कृति संचारशील होती है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित होती है। तीसरी बात क्या होती है भाई, प्रत्येक समाज की एक विशिष्ट संस्कृति होती है। चौथी बात क्या है, संस्कृति सीखा हुआ व्यवहार होता है। पांचवी बात क्या है भाई, संस्कृति में सामाजिक गुण भी निहित होते हैं। छठवीं बात आप लिख सकते हो कि संस्कृति मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति करती है। सातवीं बात क्या है कि संस्कृति समूह के लिए आदर्श होती है, ठीक, जो कि सभी लोग अपनाते रहते हैं। जैसे कि आपके पिताजी की जो संस्कृतियां रही हैं, मान लेते हैं वो आपको बताएंगे, आप अपने बच्चे को बताएंगे, आपका बच्चा आपके उसके बच्चे को बताएगा, इस प्रकार से होता है। संस्कृति की विशेषताएं आप लिख सकते हैं आसानी से कि संस्कृति के विकास की गति कैसी होती है, मंद होती है। संस्कृति में संतुलन एवं संगठन दोनों होता है। संस्कृति व्यक्ति के विकास के लिए आवश्यक होती है। संस्कृति में सामंजस्य करने का गुण भी होता है। संस्कृति अतिवैयक्तिक होती है। क्या होती है संस्कृति? अधिवैयक्तिक भी होती है, बात ध्यान रखेंगे। संस्कृति चीज़ें कई चीज़ें होती है संस्कृति के बारे में हमने भौतिक अभौतिक बताया था आपको, और यहीं पर सभ्यता के बारे में पूछ लिया जाता है। आइए हम सभ्यता के बारे में देख लेते हैं। संस्कृति तो हो गई आपकी सांस्कृतिक परिभाषा, आप सभ्यता की विशेषताएं आपसे पूछा गया है। सभ्यता की परिभाषा आपको बता दें, उसके बाद में विशेषताएं मैं बता दूंगा। सभ्यता के बारे में बात की जाए तो सभ्यता क्या होती है भाई? सभ्यता साधारणतः बात की तो सभ्यता का अर्थ क्या होता है, भौतिक भौतिक वस्तुओं से लगाया जाता है, परंतु यह सोचना उचित नहीं है। तो सभ्यता की बात की जाए तो सभ्यता क्या होती है, सभ्यता का जो शाब्दिक अर्थ होता है उसका होता है, अंग्रेजी में सभ्यता को सिविलाइजेशन कहा जाता है। और सिविलाइजेशन जो है अंग्रेजी भाषा के सिविलाइज्ड जो शब्द है उसका मतलब कि सिविलाइज्ड जो शब्द होता है, सिविलाइजेशन जो बना है वो किससे बना भाई, वो सिविटास से बना, लैटिन भाषा के सिविटास से बना है। और सिबिस, सिबिस और सिविटास से बना हुआ है कौन आपका, सिविलाइजेशन। ओके, और सिविलाइजेशन मतलब होता है, सिबिस माने होता है नगर निवासी, ठीक है, जो एक स्थान पर अस्थायी रूप से रहते हैं तथा जो शिक्षित हैं और जीवन मतलब जिनका व्यवहार जटिल है उसी को हम सिविलाइजेशन या सभ्यता कहते हैं। टायलर महोदय इसकी अच्छी परिभाषा देते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं टायलर, की सभ्यता मानव जाति की वह विकसित अवस्था होती है जिसमें उच्च श्रेणी के व्यक्तिक एवं सामाजिक संगठन पाए जाते हैं, जिसका उद्देश्य मानव के गुणों, शक्ति और प्रसन्नता में वृद्धि करना होता है। जबकि मैथ्यू आर्नाल्ड कहते हैं कि सभ्यता समाज में मानव का मानवीकरण होता है। अब मैं सभ्यता और संस्कृति में अंतर बताऊंगा तो आपको पता चल जाएगा कि सभ्यता क्या है, संस्कृति क्या है। सभ्यता का अंग की बात, सभ्यता में जैसे कि वायुयान हो गया, मशीन हो गया, टाइपराइटर हो गया, कारखाना, इनके माध्यम से हम अपने जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, तो इसी विधि को हम सभ्यता कहते हैं। हालांकि मैं आपको सभ्यता की विशेषताएं बता दूँ, उसके बाद में सभ्यता और संस्कृति के में मैं अंतर बता दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। पहली विशेषता सभ्यता की क्या लिखेंगे कि मानव द्वारा निर्मित भौतिक वस्तुएं सभ्यता कहलाती हैं। क्या? मानव द्वारा निर्मित भौतिक वस्तुएं सभ्यता कहलाती हैं। दूसरी विशेषता क्या है कि भौतिक वस्तुएं मनुष्य की विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति आ, साधन के रूप में कार्य करती हैं। तीसरी विशेषता, सभ्यता कैसी होती है? मूर्त होती है, अर्थात सभ्यता को आप देख सकते हैं, वायुयान को आप देख सकते हैं, कारखाने को आप देख सकते हैं, मशीनों को आप देख सकते हैं। तो ये सब क्या है? सभ्यता ही है। मानव के द्वारा बनाई गई जो वस्तुएं होती हैं वो सारी की सारी क्या होती है? सभ्यता होती है। चौथी बात क्या होती है? सभ्यता उपयोगीवादी होती है। क्या? उपयोगितावादी होती है सभ्यता, ठीक, उसकी उपयोगिता होती है। पांचवी चीज क्या है? सभ्यता में परिवर्तन का क्या होता है? गुण होता है। जैसे मान लेते हैं पंखा बना, फिर पंखे में और तमाम प्रकार के परिवर्तन हुआ, तो इस प्रकार से परिवर्तनशील होती है, ठीक। छठवीं विशेषता क्या है कि सभ्यता में आदर्श व्यवस्था कायम की जाती है। सातवीं विशेषता क्या लिख सकते हैं कि सभ्यता विकासोन्मुख होती है, मतलब विकास के जो है तद मतलब कि विकास की तरफ जो है इसका मुख होता है, उसी तरफ बढ़ती रहती है। आठवीं बात क्या है भाई? आठवीं विशेषता कि सभ्यता मानव को आनंद और संतुष्टि प्रदान करती है। मान लेते हैं आपको गर्मी लगी है, पंखा चला लिया तो खूब आनंद मिलेगा आपको, तो ये सभ्यता का ही कार्य होता है। नौवीं चीज़ क्या है भाई? सभ्यता की माप कैसी होती है? सरल होती है। दसवीं बात क्या है? सभ्यता सदा आगे की ओर प्रगति होती रहती है, मतलब प्रगतिशील रहती है। ग्यारहवीं विशेषता आप बता सकते हो कि सभ्यता संस्कृति के विकास का क्या होता है? उच्च स्तर होता है। तो सभ्यता संस्कृति के विकास का उच्च स्तर होता है, अर्थात संस्कृति जो होती है, संस्कृति कोई छोटी चीज़ हो गई। अब संस्कृति का विकास है, संस्कृति का हस्तांतरण होता है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, और वो किसके द्वारा होता है? तो सभ्यता आप देखेंगे, सभ्यता अलग अलग तरीके, सभ्यता कितनी अच्छी है, कहने का मतलब ये कि सभ्यता अच्छी चीज़ होती है। मतलब जैसे कोई पंखा बना, अब पंखा में मान लेते हैं कूलर आपका बन गया, तो कूलर सभ्यता का एक अंग हो गया आपका। अभी मैं दोनों में अंतर आपको बता दूंगा, ठीक है। सभ्यता का संबंध मानव के बाह्य जीवन से होता है, ठीक, ये बात ध्यान रखेंगे। अब आइए हम इसके अंतर को समझते हैं, फिर सभ्यता और संस्कृति में आपका अंतर क्लियर हो जाएगा, नहीं तो आप भ्रमित हो जाएंगे, क्योंकि उसमें भी वही चीज़ होती, जो भौतिक संस्कृति होती है, भौतिक संस्कृति जो होती है वही सभ्यता होती है कहीं ना कहीं पे। तो हमने अभी शुरुआत में बता दिया आपको, तो इसलिए आपको भ्रमित थोड़ा लग रहा होगा, अभी मैं आपको समझा दे रहा हूँ फिर से। देखिए दोनों में अंतर अगर आपसे एग्जाम से पूछे या ना पूछे तो उसको समझने के लिए आप लोग ध्यान से सुनिएगा। पहला अंतर दोनों में ये है कि सभ्यता का क्रमिक विकास होता है, वह नीचे से ऊपर की ओर बढ़ती है, जैसे कि बैलगाड़ी से मोटर, वायुयान तथा अंतरिक्षयान बन गया बैलगाड़ी के बाद में, तो ये सभ्यता का एक अंग होता है। सभ्यता जो होती है नीचे स्तर से ऊंचे स्तर की ओर बढ़ सकती है, जबकि जो संस्कृति होती है आपकी, संस्कृति के विकास की कोई दिशा तथा क्रम निर्धारित नहीं होता। जैसे कि आज के नाटककार कालिदास और शेक्सपियर के नाटकों से अच्छे भी नाटक हो सकते हैं और ख़राब भी हो सकते हैं। तो कहने का मतलब ये संस्कृति ये होती है, संस्कृति अच्छी भी हो सकती है पहले की तुलना में और बुरी भी हो सकती है, लेकिन जो सभ्यता होती है, जो सभ्यता होती है केवल और केवल अच्छी ही हो सकती है। जब आपकी पहले सभ्यता बेकार थी, उसके बाद धीरे धीरे क्या होगा, सभ्यता का विकास हुआ और सभ्यता अच्छी, मतलब कि अच्छी से बुरी की तरफ विकास ही सभ्यता आप कह सकते हैं। जैसे कि वायुयान से हमने क्या होता है, बैलगाड़ी से वायुयान बना, या एक प्रकार से पंखे से आपका जो है एसी बन गया, ठीक है, कूलर बन गया, ये सब। तो पहला अंतर। दूसरा अंतर आप क्या देख सकते हो भाई, दूसरा अंतर सभ्यता और संस्कृति में ये होता है कि सभ्यता का हस्तांतरण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को अथवा एक स्थान से दूसरे स्थान, एक स्थान से दूसरे स्थान को उपयोगिता के गुण के कारण स्वतः होता है। जबकि बात की जाए संस्कृति के, तो संस्कृति के तत्वों के ग्रहण करने के लिए प्रयास करना पड़ता है तथा अपनी रुचियों और विचारों और मनोभावों को बदलना पड़ता है संस्कृति के लिए, ठीक। तीसरी इसका अंतर यह होता है कि सभ्यता का विस्तार बहुत तेजी से होता है। जैसे कि जो है जो है टेप रिकॉर्डर जो होता है, टेप रिकॉर्ड जो होता है और टेलीफोन, इन सभी को लेकर के आप देखेंगे कितना जल्दी विकास हुआ। जबकि संस्कृति का विस्तार कठिनाई से और मंद गति से होता है, धीरे धीरे होता है। जैसे कि कोई प्रथाएं थीं, परंपराएं थीं, धार्मिक विश्वास था, तो ये सब धीरे धीरे बदलते हैं, ठीक। चौथा अंतर ये है संस्कृति सभ्यता में कि सभ्यता मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति का क्या होते हैं, साधन होते हैं, जबकि संस्कृति स्वयं साध्य होती है, उसकी पूर्ति कुछ साधनों के द्वारा की जाती है और जिन साधनों के द्वारा संस्कृति की पूर्ति की जाती है वो सभ्यता कहलाती है, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखेंगे। पांचवी चीज़ क्या है कि सभ्यता के साधनों को मूल्य तथा उपयोगिता के मापदंड द्वारा हम समझ सकते हैं या मापा जाता है, ठीक। और सभ्यता की माप करना कठिन है, जैसे कि जो है संस्कृति की माप करना कठिन है। जैसे कि बात की जाए किसी को रामचरितमानस प्रिय लगता है तो किसी को गीता प्रिय लगती है, तो ये संस्कृति को हम माप नहीं सकते कि संस्कृति जो है किसकी कैसी होगी, लेकिन सभ्यता को हम माप सकते हैं कि कैसा कैसे क्या हो सकता है सभ्यता, ओके। सभ्यता के तत्व जैसे कि मूर्त होते हैं, जैसे कि रेडियो, मोटर, ये सब। संस्कृति के तत्व अमूर्त होते हैं, जैसे आदर्श होते हैं, जैसे कि विश्वास, धर्म, ये सब क्या होती है, आपकी संस्कृति होती है, ओके। क्लियर होगी बात ये। सभ्यता की वस्तुएं प्रतियोगितावादी होती हैं, जबकि संस्कृति की वस्तुएं अधिकतर प्रतियोगितावादी नहीं होती हैं। तो ये चीज़ें हो गई सभ्यता और संस्कृति के बारे में आपकी समझ में आ गई बातें। यहीं पर भौतिक संस्कृति और अभौतिक संस्कृति में अंतर पूछ रहे तो क्या बताते हैं आप? तो भौतिक संस्कृति और अभौतिक संस्कृति में पहला अंतर ये है मेरे भाई कि भौतिक संस्कृति मूर्त होती है और अभौतिक संस्कृति अमूर्त होती है। और जो भौतिक संस्कृतियाँ मूर्त होती हैं, मतलब भौतिक संस्कृति खास करके सभ्यता ही कहलाती हैं, ये बात ध्यान रखेंगे। भौतिक संस्कृति का रूप सरल होता है, जबकि अभौतिक संस्कृति का रूप कठिन होता है। आप तीसरा अंतर लिख सकते हो कि भौतिक संस्कृति में परिवर्तनशीलता का गुण होता है, जबकि अभौतिक संस्कृति की प्रकृति स्थिर होती है, ठीक। भौतिक संस्कृति की प्रगति का मापन किया जा सकता है, जबकि अभौतिक संस्कृति का मापन नहीं किया जा सकता। भौतिक संस्कृति वैकल्पिक होती है, मनुष्य आवश्यकता अनुसार भौतिक संस्कृति का प्रयोग कर सकता है, जबकि जो अभौतिक संस्कृति होती है उसमें बाध्यता का गुण होता है, व्यक्ति को अपनी इच्छा के विपरीत भी इसे स्वीकार करना पड़ता है संस्कृति को। तो ये कई चीज़ें हैं, ओके, ये बात ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न देखते हैं भाई, अगला प्रश्न आपके समक्ष देखें जो है आठवां नंबर प्रश्न है कि सहयोग किसे कहते हैं, सहयोग क्या किसे कहते हैं। बड़ा ही अच्छा प्रश्न, सहयोग और संघर्ष, समाज में सहयोग भी पाया जाता है और संघर्ष भी पाया जाता है। तो प्रश्न आपसे पूछ लिया गया कि सहयोग क्या होता है, कोऑपरेशन जिसको कहते हैं आप। तो किंग्सले डेविस महोदय सहयोग की परिभाषा को देते हुए कहते हैं कि एक सहयोगी समूह वह होता है जो लक्ष्यों को पाने के लिए मिलजुल करके कार्य करते हैं, जिसको सब चाहते हैं, वो आपका क्या होता है, वही आपका सहयोग होता है। ठीक, सदरलैंड और वुडवर्थ कहते हैं कि किसी मापन लक्ष्य, क्या कहते हैं वुडवर्थ और सदरलैंड की किसी लक्ष्य, किसी समान लक्ष्य, मतलब किसी समान लक्ष्य को मतलब के लिए विभिन्न व्यक्तियों का समूह का परस्पर मिलकर के कार्य करना ही सहयोग कहलाता है। कि मान लेते हैं कि आप पढ़ाई कर रहे हो और आपके साथ कोई और पढ़ाई कर रहा है, तो क्या और दोनों लोग साथ में ही बैठ करके पढ़ाई कर रहे हो, या आप उसकी हेल्प कर रहे हो, वो आपकी हेल्प कर रहा है, तो ये आपका क्या होगा, सहयोग होगा, ये कोऑपरेशन हो गया। ओके, ये बात हो गई। सहयोग के बारे में बात की जाए तो इसकी विशेषताएं कई प्रकार की होती है, जैसे कि विशेषताएं इसकी सहयोग में दो या दो से अधिक व्यक्तियों तथा समूहों का होना अनिवार्य होता है। दूसरी विशेषता इसकी यह है कि एक समान उद्देश्य का होना आवश्यक होता है, कोई ना कोई समान उद्देश्य हो ताकि दोनों व्यक्ति या फिर तीन व्यक्ति चार व्यक्ति एक साथ जुड़कर कार्य करें। तीसरी बात होती है कि जो है मतलब कि हम की भावना होती है, जैसे कि अपने परिवार का लोग क्या करते हैं, सहयोग करते हैं। तीसरी चौथी बात क्या है कि चेतन प्रक्रिया होती है सहयोग की। और पांचवी इसकी विशेषता होती है कि पारस्परिक सहायता एवं एक साथ मिलकर के काम करने की भावना होती है। छठवीं विशेषता इसकी होती है कि लक्ष्य की प्राप्ति के लिए निरंतर और संगठित प्रयत्न करना, ये चीज़ें होती हैं। तो ये सब विशेषताएं जो किसकी है भाई, ये सब विशेषताएं सहयोग की होती हैं। ओके, क्लियर हो गई। सहयोग कई प्रकार के होते हैं, प्रत्यक्ष सहयोग होता है, अप्रत्यक्ष सहयोग होता है, ठीक है, ये सब चीज़ें होती हैं। तो मैकाइवर पेज ने दो प्रकार के सहयोग बताए हैं, प्रत्यक्ष सहयोग और अप्रत्यक्ष सहयोग। जबकि प्रोफेसर ग्रीन जो हैं वो उन्होंने भी सहयोग के बारे में तीन प्रकार के या चार प्रकार के, लगभग तीन प्रकार के बताए हैं सहयोग, ठीक है। जैसे कि जो है एक प्राथमिक सहयोग, द्वितीयक सहयोग और तृतीयक सहयोग, ठीक है, ये चीज़ें होती है। अब एक इसी में आता है आपका सहयोग के बारे में अगर पूछा सहयोग का क्या महत्व है समाज में, तो समाजीकरण में व्यक्तित्व के विकास के लिए आवश्यक होता है सहयोग। दूसरी बात सामूहिक हम की भावना तथा समूह कल्याण में सहायता प्रदान करता है। और तीसरी बात आर्थिक क्षेत्र में भी महत्व है इसका सहयोग का, सामाजिक और सांस्कृतिक प्रगति के क्षेत्र में भी महत्व है सहयोग का, और अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में शांति की स्थापना में सहयोग का महत्वपूर्ण योगदान है। छठवीं बात है कि बाधाओं का निराकरण करता है कौन, सहयोग। ओके, ताकि चार पांच व्यक्ति मिलकर के या दो व्यक्ति मिलकर के किसी समस्या का समाधान भी कर सकते हैं। सातवां चीज़ बता सकते हो कि सामाजिक संरचना का आधार है कौन, सहयोग। ओके, तो ये चीज़ें हो गई। अब इसी का पैरेलल होता है आपका संघर्ष। संघर्ष की बात की तो संघर्ष क्या होता है इसको भी आपको बता दें। संघर्ष की बात की जाए तो मैकाइवर और पेज संघर्ष की परिभाषा को देते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं कि सामाजिक संघर्ष में वे सभी क्रियाकलाप सम्मिलित हैं जिस जिसमें मनुष्य किसी भी उद्देश्य के लिए एक दूसरे के विरुद्ध लड़ते या विवाद करते हैं। क्या सामाजिक संघर्ष में सभी क्रियाकलाप सम्मिलित हैं जिनसे मनुष्य किसी भी उद्देश्य के लिए एक दूसरे के विरुद्ध लड़ते हैं, विवाद करते हैं। संघर्ष माने होता है कि संघर्ष को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, कॉन्फ्लिक्ट। कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं। कॉन्फ्लिक्ट माने क्या होता है कि आप कोनो कार्य कर रहे हो और आपके पैरेलल कोई दूसरा भी कार्य कर रहा है और वो अपने आप को आगे बढ़ाना चाह रहा है और आप अपने आप को आगे बढ़ाना चाह रहे हो, तो दोनों के बीच में क्या होगा, संघर्ष होगा। तो ये संघर्ष, समाज में संघर्ष भी होता है और क्या होता है भाई, समाज में सहयोग भी होता है। ये बात है, संघर्ष के कई रूप हो सकते हैं। व्यक्ति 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 के बीच में संघर्ष होगा उसको व्यक्तिगत संघर्ष कहेंगे। प्रजाति में संघर्ष होगा, प्रजातियों में तो प्रजातीय संघर्ष कहेंगे। वर्ग में के बीच में संघर्ष होगा तो वर्ग संघर्ष कहेंगे उसको। राजनीति में संघर्ष होगा दो पार्टियों में तो राजनीतिक संघर्ष कहेंगे उसको, ठीक है। जाति में संघर्ष होगा दो जाति में तो जातीय संघर्ष कहेंगे। प्रत्यक्ष संघर्ष, अप्रत्यक्ष संघर्ष, ये तमाम प्रकार के संघर्ष होते हैं, ठीक। संघर्ष की बात की जाए तो इसमें संघर्ष की कई विशेषताएं होती हैं। संघर्ष की कई विशेषताएं भी होती हैं। बात की जाए संघर्ष की कौन कौन सी विशेषताएं होती हैं भाई, संघर्ष की जो है संघर्ष के जो है परिणाम भी कई तरीके के होते हैं कि समूह की एकता भंग हो जाती है संघर्ष से और समाज व्यवस्था के लिए बाधक हो जाता है, जन और धन की बर्बादी होती है, युद्ध का कारण भी संघर्ष बन सकता है। संघर्ष व्यक्तित्व के स्वरूप विकास के लिए अहितकर होता है, तनावपूर्ण स्थिति पैदा करता है, ये तमाम सारी चीज़ें। ओके, ये क्लियर हो गई। संघर्ष का महत्व ये है कि संघर्ष अगर रहेगा तो व्यक्ति कार्य करेंगे। ओके, संघर्ष और प्रतिस्पर्धा जो होती है कहीं ना कहीं पे एक दूसरे की पूरक होती है। ओके, तो आगे बढ़ते हैं और मुद्दों को समझते हैं। जो है प्रतिस्पर्धा आपसे पूछ लिया जाए क्या है, तो प्रतिस्पर्धा की बात की जाए तो प्रतिस्पर्धा दो या दो से अधिक व्यक्तियों के समान उद्देश्य जो इतने सीमित होते हैं कि सब उसके भागीदार बनना चाहते हैं और उसे पाने को मतलब कि पाने का प्रयत्न करते हैं और उसी प्रयत्न को हम क्या कहते हैं, प्रतिस्पर्धा कहते हैं। जैसे कंपटीशन जिसको कहते हैं आप। तो कोई एक ही पद है, दस पद है और उसके लिए एक लाख लोगों ने फॉर्म भरा है और लोग एक दूसरे के क्या हो रहे हैं, कंपटीटर बने, तो ये जो आपकी प्रतिस्पर्धा होती है। ये बात क्लियर हो गई, तो इसके बारे में भी आपको समझ में आ गई होगी। अब प्रतिस्पर्धा भी व्यक्तिक हो सकती है आपकी, अव्यक्तिक हो सकती है, आर्थिक हो सकती है, सांस्कृतिक हो सकती है, परिस्थिति के लिए स्पर्धा हो सकती है, प्रजातीय, तो तमाम प्रकार की होती हैं। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न आपके समक्ष क्या है भाई, अगला प्रश्न आपके लिए है नौवां नंबर प्रश्न देखेंगे, सामाजिक प्रक्रिया की परिभाषा बताइए। सामाजिक प्रक्रिया की परिभाषा बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपका ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है और आ सकता है आपकी परीक्षा में, तो ये बात ध्यान रखेंगे। प्रश्न क्या है भाई, सामाजिक प्रक्रिया का अर्थ और क्या है, परिभाषा पूछी गई ना। सामाजिक प्रक्रिया क्या होती है, सामाजिक प्रक्रिया को अंग्रेजी में सोशल प्रोसेसेस कहते हैं। ओके, एक व्यक्ति हैं डासन और गेटिस, डासन और गेटिक्स कहते हैं इसकी परिभाषा को देते हुए। हालांकि मैं एक बार वैसे बता दूं सामाजिक प्रक्रिया क्या होती है। व्यक्ति जो होता है अपने स्वयं के प्रयत्नों से अपनी सभी प्रकार की जो आवश्यकताएं होती हैं उसकी पूर्ति करने में असमर्थ होता है। कोई व्यक्ति अपने आप में पूर्ण नहीं होता है, अकेले सोचे कि अब उसका जीवन यापन हो जाएगा तो उसको एक तिनके से भी कार्य लगता है। कहते हैं ना गांव में कि तुहार भैया एक तिनको से काम लागे, मिलो कब हो हमो से काम लागे, आज तो ये कह दो कि हम तुम्हें कोनो चीज़ ना देबै तो कल यहाँ तोहरो काम हमसे लागे तब बताई। तो ये चीज़ जो होता है यह होती समाज सोशल क्या होता है प्रोसेस। अब मैं आपको समझा रहा हूँ।
तो व्यक्ति अपने स्वयं के प्रयत्नों से अपनी सभी प्रकार की जो आवश्यकताएं होती हैं उसकी पूर्ति करने में असमर्थ होता है और इसी कारण से उसे दूसरों पर आश्रित रहना पड़ता है और वह अन्य लोगों के साथ संपर्क स्थापित करके विचारों का आदान प्रदान करता है, उनसे कुछ लेता है, उनको कुछ देता है, उनका क्रम जो होता है। तो सामाजिक प्रक्रिया मैं आपको बता रहा था सामाजिक प्रक्रिया के बारे में। सामाजिक प्रक्रिया समझ में आ गई कि जो होता है क्या कि जो व्यक्ति होता है अपना सारा काम खुद नहीं पूरा कर पाता है तो उसमें असमर्थ होता है, इसीलिए वो दूसरों पर आश्रित होता है। वह दूसरे लोगों के साथ संपर्क स्थापित करता है, अपने विचारों का आदान प्रदान करता है और उनसे कुछ लेता है, उनको कुछ देता है, उनको कम या अधिक मात्रा में प्रभावित करता है एक दूसरे को और स्वयं भी उनसे प्रभावित होता है और इसी को अंतःक्रिया कहते हैं या फिर इसी को हम सामाजिक क्रिया कहते हैं। कहने का मतलब ये है कि एक व्यक्ति है डासन और गेटिस। डासन और गेटिस कहते हैं कि सामाजिक प्रक्रिया वह प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा मनुष्य जो होता है एक दूसरे के मस्तिष्क में अंतर्विष्ट करते हैं, अर्थात आप हमारी बात को जानें, हम आपकी बात को जानें, आप हमारे काम को करें, हम आपको, ये ये सब सोशल प्रोसेस होता है, ठीक है। जबकि गिस्ट महोदय कहते हैं कि सामाजिक प्रक्रिया वह परस्पर प्रभाव होता है जो मनुष्य परस्पर उत्तेजना एवं प्रतिवचन के द्वारा एक दूसरे पर डालते हैं। ग्रीन कहते हैं कि सामाजिक प्रक्रिया से उन परस्पर प्रभावों को समझा जा सकता है जो व्यक्तियों और समूहों द्वारा उनकी समस्त मतलब कि उनकी समस्याओं को सुलझाने के प्रयत्नों एवं उद्देश्यों तक पहुंचने में एक दूसरे पर जो है डाले जाते हैं। तो ये चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो सोशल प्रोसेस समझ में आ गई बातें। जैसे कि बात की जाए कि यदि दो व्यक्ति समय समय पर परस्पर मिलते रहते हैं और एक दूसरे की आवश्यकता पर सहायता करते हैं, सुख दुख में साथ देते हैं और उनकी अंतरक्रिया में निरंतरता मतलब की पाई जाती है, तत्पश्चात उनके संबंध घनिष्ठ और मधुर होंगे और इसका परिणाम दोस्ती के रूप में निकलता है। उनके सहयोग मतलब उनमें सहयोग पनपता है और यही सामाजिक प्रक्रिया होती है, जो कि इतनी ही चीज़ें हमने बताई। ओके, क्लियर हो गई बातें, सामाजिक प्रक्रिया समझ में आ गई। आगे समझते हैं। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, दसवां नंबर प्रश्न है, सामाजिक गतिशीलता को परिभाषित कीजिए। सामाजिक गतिशीलता को परिभाषित कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है सामाजिक गतिशीलता। सामाजिक गतिशीलता क्या होती भाई, यह भी अच्छा प्रश्न है आपके समक्ष। सामाजिक गतिशीलता बड़ा अच्छा प्रश्न है, सामाजिक गतिशीलता को परिभाषित कीजिए। सामाजिक गतिशीलता क्या होती भाई, सामाजिक गतिशीलता आप सोचो सामाजिक गतिशीलता क्या हो सकती है, फटाफट से बताने का प्रयास करें। सामाजिक गतिशीलता क्या होती है, सामाजिक गतिशीलता बताएं फटाफट से। सामाजिक गतिशीलता के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि बात की जाए, हालांकि मैं परिभाषा पहले बता दूं, उसके बाद में मैं उसके कारण वगैरह बता दूंगा, परिणाम क्या होते हैं इसको बता दूंगा। ओके, सामाजिक गतिशीलता की बात की जाए तो सामाजिक गतिशीलता का तात्पर्य एक व्यक्ति या समूह के द्वारा एक पद या एक स्थान या किसी व्यवसाय से उसको त्याग दे, अपने किसी पद पर मान लेते हैं वो उस पद को त्याग दे, या किसी समूह में है उस समूह को त्याग दे, या किसी जो है बात की जाए स्थान पर है उसको त्याग दे, दूसरे स्थान पर चला जाए, या किसी व्यवसाय को त्याग करके दूसरा स्थान या दूसरा व्यवसाय या दूसरा जो चीज़ ग्रहण कर ले, तो उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम सामाजिक गतिशीलता कहते हैं। बोगार्ड्स कहते हैं कि सामाजिक पद में कोई भी परिवर्तन सामाजिक गतिशीलता होती है। अगर सामाजिक पद पर किसी भी पद पर आप हैं और उसमें आप परिवर्तन करते हैं तो उसी परिवर्तन को सामाजिक गतिशीलता कहते हैं। ओके, ये बात क्लियर हो गई आपकी। सामाजिक गतिशीलता की बात की जाए तो इसके कई कारण हो सकते हैं। पहला कारण प्रौद्योगिकी आविष्कारों की बहुलता, दूसरे कारण क्या शिक्षा में प्रसार, तीसरा कारण क्या होगा ज्ञान तथा कुशलता में वृद्धि करना हुआ तो सामाजिक गतिशीलता होती है। चौथी बात क्या उच्च पद पाने की इच्छा से गतिशीलता होती है। पांचवी क्या उच्च पद मिलने की प्रेरणा। छठवीं बात क्या हो सकती है अर्जित गुणों में वृद्धि, ठीक है, पीढ़ीगत पेशे में से असंतोष है तो दूसरे पीढ़ी में आप हस्तांतरण कर गए, ठीक, कृषि कार्यों में जनसंख्या का अधिक हो गया तो इससे आप गतिशीलता कर सकते हो। तो कई चीज़ें हो गई सामाजिक गतिशीलता के कारण में। इसका परिणाम क्या होता है, पहला परिणाम हम लिखेंगे सामाजिक परिस्थिति में फेरबदल हो जाता है। दूसरी परिणाम इसका ये पड़ता है कि सामाजिक अंतःक्रिया के ढंग में परिवर्तन हो जाता है। तीसरा परिणाम ये पड़ता है कि मित्र मंडली में परिवर्तन हो जाता है। चौथा परिणाम ये पड़ता है कि नए नए सामाजिक संगठनों में स्थान जो एक प्रकार से बात की जाए मिलता है। पांचवी विशेषता इसकी है कि धार्मिक मान्यताओं में परिवर्तन होता है। छठवीं इसकी परिणाम ये निकलता है कि आर्थिक स्थिति में भी परिवर्तन आ जाता है। तो इस सामाजिक गतिशीलता के कई कारण हैं और सामाजिक जो सामाजिक गतिशीलता थी उसको हमने परिभाषित आपको परिभाषा बता दी। और एक आध परिभाषा बता दें क्या विद्वानों के अनुसार। एक व्यक्ति हैं फिशर, फिशर कहते हैं कि सामाजिक गतिशीलता व्यक्ति, समूह या श्रेणी के एक सामाजिक पद या स्तर से दूसरे गति को कहते हैं। ये बात इन्होंने बताई। ओके, आगे देखते हैं अगला आपकी आ गए भाई, केवल पांच प्रश्न यहाँ से करने, खंडबा दो सौ शब्दों में इन प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। आपको बता दें कि हमने इन सभी के उत्तर, अगर आपको और देखना है तो एक मेरी वीडियो जो पड़ी हुई है उसको देख लीजिए जा करके, आपका सब काम हो जाएगा। ये सारे के सारे प्रश्न आपको उसी में मिल जाएंगे, सारे प्रश्नों के उत्तर आपको मिल जाएंगे। तो आप लोग जो है वो तीन घंटे वाली वीडियो देख लीजिएगा जा करके, अगर आपको देखना है। बाकी इतना जितना हमने बता दिया इतना ही बहुत है आपके लिए, काफ़ी है। अब इन सभी प्रश्नों के उत्तर हो सकता है मैं ना बता पाऊँ, हालांकि फिर से देखिए। चलिए दूसरा प्रश्न है कि सामाजिक स्तरीकरण के प्रमुख आधारों को बताते हुए उसकी परिभाषा दीजिए। सामाजिक स्तरीकरण के जो है पूछा गया, सामाजिक स्तरीकरण के बारे में क्या पूछा गया है, सामाजिक स्तरीकरण के प्रमुख आधारों को बताते हुए उसकी परिभाषा जो है दीजिए। प्रश्न बड़ा ही अच्छा है, सामाजिक स्तरीकरण को लेकर के है। एग्जाम में सामाजिक स्तरीकरण को लेकर के एक प्रश्न जरूर आता है, सामाजिक स्तरीकरण के बारे में पूछा गया है। बताने का प्रयास करें सामाजिक स्तरीकरण क्या होता है। सामाजिक स्तरीकरण को अंग्रेजी में सोशल स्ट्राटिफि, सामाजिक स्तरीकरण को क्या कहते हैं भाई, सामाजिक स्तरीकरण को सोशल स्ट्राटिफिकेशन कहते हैं। क्या सामाजिक स्तरीकरण को और सामाजिक गतिशीलता को सोशल मोबिलिटी कहते हैं, ये बात भी ध्यान रखेंगे। सामाजिक गतिशीलता को सोशल मोबिलिटी कहते हैं। सामाजिक बात की जाए स्तरीकरण को क्या कहते हैं भाई, सामाजिक स्तरीकरण को क्या कहते हैं, सोशल स्ट्रैटिफिकेशन कहते हैं, ये बात भी ध्यान रखेंगे। सामाजिक स्तरीकरण की परिभाषा आपसे पूछा गया क्या नहीं पूछा गया, अरे परिभाषा ये दी देखिए, परिभाषा आपको बता दें तो सामाजिक स्तरीकरण आप लिखेंगे कि पी जिस्बर्ट कहते हैं कि सामाजिक स्तरीकरण समाज का उन अस्थायी समूहों या श्रेणियों में विभाजन होता है जो कि आपस में श्रेष्ठता व अधीनता के संबंधों द्वारा संबंध होते हैं। रेमंड मूरे कहते हैं कि स्तरीकरण उच्चतर एवं निम्नतर सामाजिक इकाइयों में समाज का क्षैतिज विभाजन होता है। मतलब कि हम आपको समझाते हैं वैसे सामाजिक स्तरीकरण वह होता है जैसे कि स्तर, स्तर माने होता है कि समाज में आपका क्या स्तर है, फिक्स की मान लेते हैं कोनो पद, कोनो मुखिया है, कोनो जो है एक प्रकार से मान लेते हैं कोई दूसरा पद पर है, किसी दूसरे पद पर है, तो समाज का जो होता है ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर एक स्तर में फिक्स करके विकास, मतलब कि वो होता है कि समाज में प्रत्येक व्यक्ति का स्तर फिक्स होता है कि हाँ किस कैटेगरी का व्यक्ति है, कि क्या कैसा क्या, तो वही होता है स्तरीकरण, ठीक है, वही होता है समाज का स्तरीकरण। मतलब किसका क्या भूमिका समाज में, भूमिका स्तरीकरण एक ही बात लगभग होती है, लेकिन भूमिका जो होती है आपका क्या रोल होता है समाज में, आप क्या रोल प्ले कर रहे हैं और आप किसी पद पर हैं तो वो आपका पद जो है वो आपका स्तरीकरण होता है और आप क्या कर रहे हैं उस पद पर रह करके वो आपकी भूमिका होती है, ठीक, ये बात क्लियर हो गई। तो सामाजिक स्तरीकरण के प्रमुख आधार कौन कौन से हो सकते हैं? आयु के हिसाब से आपका स्तर फिक्स होता है कि आपका जो है ऊंचे स्तर पर होंगे या नीचे स्तर पर होंगे। पहला आयु के हिसाब से आपका स्तर फिक्स होता है। दूसरी बात क्या भाई, लिंग भेद के आधार पर आप किस जो है पुरुष हैं या स्त्री हैं तो उसके हिसाब से आपको डिनोट किया जाएगा कि हाँ आप किस पद पर बने रहेंगे या आपका पद क्या होगा, आपका स्तर क्या होगा। तीसरी बात क्या कि आपकी संपत्ति कितनी है, आपकी संपत्ति के हिसाब से आपका स्तर समाज में फिक्स होगा। चौथी बात क्या होती है भाई, चौथी बात होती है कि धार्मिक ज्ञान आपके पास कितना, उसके हिसाब से आपका जो है सामाजिक स्तरीकरण फिक्स होता है। पांचवी बात क्या होती है, जन्म आपका कहाँ पर हुआ, किसमें हुआ है, किस कुल में हुआ है, ठीक, तो ये चीज़ होती है। छठी बात की शारीरिक और बौद्धिक कुशलता आप में क्या है, फिजिकल एंड जो है मेंटल इफिशियंसी आपके अंदर क्या है, उसके हिसाब से जो है डिनोट होता है कि आपका स्तर या आपका स्ट्रैटिफिकेशन क्या होगा। सातवीं बात क्या है कि प्रजातीय भेद, आप किस प्रजाति से हैं ये भी डिनोट करता है, ठीक। तो ये सब स्तरीकरण के क्या होते हैं, आधार होते हैं। ये बात क्लियर होगी आपकी, तो प्रमुख आधार हमने बता दिया। अगला प्रश्न तीसरा नंबर प्रश्न देखेंगे, सामाजिक मूल्य क्या है, सामाजिक मूल्यों की विशेषताएं बताइए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। सामाजिक मूल्य क्या होते हैं भाई, सामाजिक मूल्य क्या होते हैं, सामाजिक मूल्य आपसे पूछा है कि सामाजिक मूल्य क्या होते हैं और सामाजिक मूल्यों की विशेषताएं बतलाइए। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम्स में पूछा सकता है। सामाजिक मूल्य के बारे में बता दूं, सामाजिक मूल्य को अंग्रेजी में सोशल वैल्यू कहा जाता है। क्या कहा जाता है, सोशल वैल्यू कहा जाता है। और सामाजिक मूल्य की बात की जाए तो सामाजिक मूल्य सामाजिक व्यवहार के मतलब कि व्यवहार को मापने का एक क्या होता है, पैमाना होता है, जिससे प्रमाणित हो सके कि कोनो व्यक्ति जो है उसका व्यवहार उचित है या अनुचित है या सकारात्मक है या नकारात्मक है। उसके व्यवहार को मापने का एक तरीका होता है सामाजिक व्यवहार को सामाजिक मूल्य। ओके, सामाजिक मूल्य ये फिक्स करता है कि आप क्या करेंगे तो सही होगा, क्या करेंगे तो गलत होगा, समाज में क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, सामाजिक मूल्य के हिसाब से होता है। ठीक, ये बात ध्यान रखेंगे। रॉबर्ट बीरस्टेड सामाजिक मूल्य की परिभाषा को देते हुए कहते हैं कि जब किसी समाज के स्त्री पुरुष अपने ही तरह के लोगों के साथ मिलकर, मतलब मिल के, मतलब अपने के लोगों के साथ मिलते हैं, काम करते हैं और या बात करते हैं, तब मूल्य ही उनके क्रमबद्ध सामाजिक साथ संग्रह को, मतलब कि साथ सर्ग को क्या करता है, संभव बनाते हैं। कहने का मतलब ये सिंपल सी कि समाज में, मतलब कि किसी भी समाज का मूल्य अलग अलग हो सकता है। समाज में किस चीज़ की क्या वैल्यू है, अगर आप चोरी करते हैं तो चोरी की वैल्यू क्या है, चोरी की वैल्यू ये है कि आपको दंड मिलेगा, आपको समाज से बहिष्कृत किया जाएगा। किसी समाज की बात की जाए उसमें मानते हैं कि जो है लिविंग रिलेशनशिप जो है गलत बात है और वहाँ पर आप ऐसे कर दें तो आपको दंड मिलेगा। अगर आप उसमें जो है अच्छे तरीके से कोई मतलब कि अच्छी तरह अच्छा कार्य कर दें तो वो समाज की वैल्यू अच्छी है, सकारात्मक है, तो वो आपको अच्छा कार्य, आप, आपको प्रोत्साहन मिलेगा, आपको पुरस्कार मिलेगा, ये चीज़ें। ठीक, सामाजिक मूल्य होता है। सामाजिक मूल्य की विशेषताएं क्या होती है इसको आपको बता दें। पहली विशेषता सामाजिक मूल्य की होती है कि सामाजिक मूल्य सामाजिक मानक होते हैं, सामाजिक मूल्य सामाजिक मानक होते हैं। ठीक, दूसरी बात क्या है, सामाजिक सांस्कृतिक मूल्य सामूहिक होते हैं। तीसरी बात कि सामाजिक मूल्य समाज के द्वारा स्वीकार किए जाते हैं। चौथी इसकी विशेषता यह है कि सामाजिक मूल्य भावनाओं से जुड़े हुए होते हैं। और पांचवी बात क्या होती है कि सामाजिक मूल्य गतिशील होते हैं, बदला करते हैं। ठीक है, छठवीं बात यह है कि सामाजिक मूल्य जो होते हैं उनमें भिन्नताएं पाई जाती हैं। ठीक है, क्योंकि अलग अलग समाजों में अलग अलग सामाजिक मूल्य होते हैं। सातवीं बात क्या होती है कि सामाजिक मूल्य सामाजिक कल्याण एवं सामाजिक आवश्यकताओं के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। किसी व्यक्ति को कैसे पता चले कि हाँ सामाजिक मूल्य क्या है, तो वो उसके हिसाब से कार्य करे, सामाजिक मूल्यों के हिसाब से। ओके, और मूल्यों को स्पेंस मतलब कि स्प्रेंगर, स्प्रेंगर महोदय ने छह प्रकार के मूल्यों को बताया है। पहला बौद्धिक और सैद्धांतिक मूल्य, छह प्रकार के मूल्य कौन कौन से, इसको आपसे पूछे मतलब कि मूल्य कौन कितने प्रकार के, तो छह प्रकार के। पहला कौन सा मूल्य हो गया, बौद्धिक एवं सैद्धांतिक मूल्य। दूसरा मूल्य आर्थिक अथवा व्यवहारिक मूल्य। तीसरा मूल्य कौन सा है, सौंदर्य बोधि मूल्य। तो और चौथा मूल्य कौन सा होगा आपका, सामाजिक या जो है परार्थवादी मूल्य। और आपका पांचवा कौन सा होता है, राजनीतिक अथवा सत्ता संबंधी मूल्य। छठवां आपका होता है आपका धार्मिक मूल्य या रहस्यात्मक मूल्य। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। लेकिन अपने यहाँ के जो राधा कमल मुखर्जी हैं वो केवल बात की जाए तो दो प्रकार के मूल्यों को बताते हैं, एक होता है साध्य मूल्य और एक होता है साधन मूल्य। ओके, दो प्रकार के मूल्य। मूल्य किसने बताया, राधा कमल मुखर्जी ने बताया। तो क्लियर हो गई बातें, सामाजिक मूल्य के बारे में हो गई बातें। आगे समझते हैं अगला प्रश्न है, चौथा नंबर प्रश्न है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जन रीतियों या लोक रीतियाँ क्या होती हैं, रूढ़ियाँ या लोकाचार को परिभाषित कीजिए। तो ये सारे के सारे प्रश्न एग्जाम से में आ सकते हैं और कोई भी प्रश्न एग्जाम से पूछा जाएगा तो आप आसानी से कर पाएंगे, एक भी प्रश्न आपसे छूटेगा नहीं, मैं बता रहा हूँ। रूढ़ियाँ या लोकाचार क्या होते हैं इसको मैं आपको समझा दूँ। ठीक है, रूढ़ियाँ या लोकाचार क्या होते हैं, पहले बात, पहले हम समझेंगे जनरीतियाँ और लो, लोक रीतियाँ क्या होती हैं। जनरीतियाँ और लोक रीतियाँ क्या होती हैं, ठीक। तो मैं आपको समझा दूँ कि जनरीतियाँ क्या होती हैं, जिनको फोल्क बेज कहते हैं आप, फोल्क बेज आप कहते हैं फोक बेज, ठीक है। फोल्क बेज लिखा रहता है F O L K W A Y S, ये फोल्क बेज लिखा रहता है, लेकिन इसको हम फॉक बेज बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, उसमें एल साइलेंट होता शायद। तो जब कोई एक विचार किसी एक जन समूह के द्वारा स्वीकार कर लिया जाता है तो उसे जनरीति कहते हैं। साधारणतः यह विचार उस संपूर्ण समूह की आदत सी बन जाती है, ठीक, ये बात ध्यान रखेंगे। साधारणतः जो व्यवहार किसी सब व्यक्ति मतलब किसी समूह के लोग अपनाते हैं, उसे मान्यता प्रदान करते हैं, उसी को हम जनरीतियाँ कहते हैं। मैकाइबर और पेज कहते हैं, सिंपल सी परिभाषा है, समझेंगे। मैकाइबर पेज कहते हैं कि जनरीतियाँ समाज में मान्यता प्राप्त या स्वीकृत व्यवहार करने की पद्धतियाँ होती हैं। ओके, कि जनरीतियाँ क्या होती है, समाज में मान्यता प्राप्त स्वीकृत व्यवहार जो होता है उसी की पद्धति होती है, ये बात समझ लीजिएगा। जनरीतियों की बात की जाए तो जनरीतियाँ और उसका जनरीतियाँ समझ में आ गई बातें। अब रूढ़ियाँ और लोकाचार क्या होते हैं, रूढ़ी रूढ़ियाँ और लोकाचार ये होते हैं। जनरीतियों के बारे में आपको बता दिया ना, जनरीति क्या होती है, जो लोग अपनाते हैं, जो कार्य करने की शैली को जो अपनाते हैं, कि मान लेते हैं किसी समाज ने कोई शैली अपना दी कि हाँ ये चीज़ करा जाएगा, तो वो चीज़ क्या होगी, जनरीतियाँ होगी, लोक रीति होगी कि हाँ ये करना है हमको। जबकि जो जनरीतियाँ, रूढ़ियाँ और लोकाचार जानते हैं क्या होती हैं, जनरीतियाँ जब होती, जो जनरीतियाँ होती हैं जो हम लोग अपनाते हैं कार्य करने की शैली को, जब जनरीतियाँ कल्याणकारी हो जाती हैं, हमको अच्छा फीलिंग दिलवाती हैं, कल्याणकारी हो जाती हैं, तब एक समूह के लोग जब यह मान करके उन्हें स्वीकार कर लेते हैं कि उनसे उन रूढ़ मतलब उन जनरीतियों से उनका कल्याण हो रहा है या उनका कल्याण अवश्य होगा, तो उन्हें मान करके उन्हें स्वीकार करते हैं और उनसे उनका कल्याण अवश्य होगा, तो वो रूढ़ियाँ कहलाती हैं। मतलब कि जो जनरीतियाँ होती हैं उन्हीं उन्हीं का बड़ा रूप, जैसे कि जनरीतियाँ, अगर कोई जनरीति कोई व्यक्ति अपना रहा है कि मान लेते हैं कि अगर वो जो है उत्तर दिशा की ओर अगर सुबह निकल जा रहा है, फिर अगर सुबह सुबह वो जो है टहलने जाता है तो उसका पूरा का पूरा दिन सही निकलेगा, तो ये जनरीति होगी मान लेते हैं। या फिर मान लेते हैं कोई जनरीति हो गई कि विवाह जो है करा उसने और विवाह में कथा सुना विवाह के एक दिन पहले, तो जनरीति होगी कि हमने उससे कथा सुना। अब उसके बाद में क्या हो कि अगर उस कथा सुनने से उसका बड़ा लाभ हो जाए विवाह में, और जैसे हीरो होंडा मिली थी मान लेते हैं उनको पल्सर मिल जाए गाड़ी, तो वो क्या हो जाएगा, अब वही जनरीति जो होगी रूढ़ी में बदल जाएगी। अब उसके जितने भी खानदान आएंगे आगे चल करके वो सभी जो होंगे विवाह से पहले कथा सुनेंगे, ठीक। तो ये क्या हो जाएगी, विवाह से पहले कथा सुनने एक बार उन्होंने सुना, अब उससे उसका क्या हुआ, कल्याण हुआ, अच्छा हुआ, अब वो दोबारा जो है वैसा करने लगा और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, दूसरी से तीसरी, तीसरी चौथी, इस प्रकार से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वो कथा सुनने की परंपरा चलती रही और वही रूढ़ियाँ क्या हो जाएंगी, वही रूढ़ियाँ मतलब कि वही जनरीतियाँ आगे चल करके रूढ़ी बदल जाएंगी या लोकाचार कहलाएंगी, ठीक। तो ये बात होती है, तो इसी को लोकाचार या रूढ़ियाँ कहते हैं। क्लियर होगी बातें रूढ़ियाँ लोकाचार के बारे में।
मैकाइवर कहते हैं कि रूढ़ियाँ समाज के में, रूढ़ियाँ क्या होती हैं? रूढ़ियाँ समाज में व्यक्तियों के व्यवहारों का निर्धारण ही नहीं करती, बल्कि वे व्यक्तियों तथा समाज को एक लक्ष्य बनाती हैं। यही कारण है कि समाज में सुदृढ़ता बनी रहती है। रूढ़ियाँ भी समाज के विकास के साथ साथ विशेषीकृत होती रहती है। रूढ़ियों की कई विशेषताएं होती हैं, जैसे रूढ़ियों में औचित्य होता है, रूढ़ियाँ रूढ़िवादी होती हैं, रूढ़ियाँ सदैव सही होती हैं, ये सब होती हैं। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे रूढ़ियों के बारे में। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपके समक्ष क्या है भाई? अगला प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है। अगला प्रश्न आपके समक्ष आ चुका पांचवा नंबर, भूमिका की परिभाषा बताते हुए उसकी विशेषताएं बतलाइए। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, एक भी टॉपिक आपका बच ही नहीं रहा, सारे के सारे टॉपिक्स आपको मैं बता दे रहा हूँ। भूमिका के बारे में प्रश्न पूछ लिया गया कि भूमिका क्या होती भाई, भूमिका क्या होती, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भूमिका के बारे में प्रश्न पूछ लिया गया। भूमिका कोई जो है लड़की का नाम नहीं, नहीं आप सोचे भूमिका, भूमिका यानी रोल, जिसको आप कहते हैं रोल। जैसे कि आप कोई पिक्चर देखें तो उस पिक्चर में जो है किसी व्यक्ति का क्या रोल है उसी को भूमिका कहा जाता है। ओके, ये बात क्लियर हो गई आपकी। भूमिका समझ में आ रही बातें, भूमिका के बारे में आपकी बातें समझ में आ रही। भूमिका क्या होती है? भूमिका माने रोल। आपका समाज में, किसी समाज में आपका क्या रोल होता है वही आपकी क्या होती है, भूमिका होती है। <coughs> सॉरी सॉरी तो भूमिका क्या होती है भाई? एक व्यक्ति हम बात की जाए भूमिका के बारे में, वैसे आप सुन लीजिए, राल्फ लिंटन महोदय की परिभाषा बड़ी फेमस परिभाषा है। और भूमिका की परिभाषा को देते हुए राल्फ लिंटन महोदय कहते हैं कि भूमिका शब्द का प्रयोग किसी परिस्थिति से संबंधित सांस्कृतिक प्रतिमानों की समग्रता के मतलब कि उसी से लिया जाता है और इस प्रकार भूमिका के अंतर्गत हम उन सभी मनोवृत्तियों, मूल्यों तथा व्यवहारों को सम्मिलित करते हैं जो किसी विशेष परिस्थिति में संबंधित व्यक्ति अथवा व्यक्तियों को समाज द्वारा प्रदान की जाती हैं कि भैया तुमको ये कार्य करना है तो वो आप कार्य अच्छे तरीके से करेंगे तो वही आपकी भूमिका होती है। अर्थात जिन कार्यों का समाज में रह करके आप निर्वहन करते हैं उसी कार्य को भूमिका कहा जाता है। आपका समाज में क्या स्तर है उस स्तर के हिसाब से आपको कोई कार्य सौंपा जाता है और उस कार्य को आप करते हैं तो उसी कार्य करने की प्रक्रिया को, इसी कार्य करने की शैली को, उसी कार्य करने को ही भूमिका कहते हैं कि आपकी समाज में क्या भूमिका है, जो आप कार्य कर रहे हैं वही आपकी क्या है, भूमिका है। आपको क्या कार्य करना है यही आपकी क्या भूमिका होती है। ठीक, समझ में आ गई बातें। भूमिका की विशेषता आप कैसे लिखेंगे? पहली विशेषता भूमिका की कि भूमिका का तात्पर्य उन अनेक व्यवहारों की संपूर्णता से होता है जिन्हें एक विशेष परिस्थिति से संबंधित होने के कारण व्यक्ति से पूरा करने की आशा की जाती है। दूसरी बात क्या है कि दूसरी विशेषता इसकी है कि हम दूसरे व्यक्तियों से जिस भूमिका की आशा करते हैं वह हमारी इच्छा पर निर्भर नहीं होता है, वरन इसका निर्धारण एक विशेष संस्कृति के नियमों द्वारा होता है। इसका अर्थ यह है कि किसी भूमिका की स्वीकृति पूरे समूह के द्वारा ही दी जाती है, ये बात ध्यान रखेंगे। और भी तीसरी विशेषता आप लिख सकते हैं कि एक विशेष भूमिका को पूरा करने की प्रत्येक व्यक्ति से दो कारणों से आशा की जाती है। प्रथम तो इसलिए कि व्यक्ति सामाजिक मूल्यों के अनुरूप व्यवहार करे और दूसरे इसलिए कि समाज में संगठन बना रहे। तो इस प्रकार से होती है। तो भूमिका चीज़ें ये होती हैं। एक तो भूमिका होती है कि प्रदत्त मिल जाए, परिस्थिति जो होती है, परिस्थिति की तरह भूमिका भी दो प्रकार की होती है, एक प्रदत्त परिस्थिति, एक प्रदत्त भूमिका, एक अर्जित भूमिका होती है। एक तो आपको जैसे कि आप पैदा हुए तो आपकी भूमिका कुछ मतलब कि पहले से मिल जाती है जन्म के हिसाब से, और कुछ भूमिका ये होती है कि आप खुद ही अपनी भूमिका अर्जित करते हैं कि हमको ये कार्य करना है। ठीक, तो ये भूमिका के बारे में मैंने आपको बता दिया। ओके, आगे समझते हैं अगला प्रश्न, छठवां नंबर प्रश्न है। वहीं परिस्थिति से पूछ लिया जाए प्रश्न क्या होता है, परिस्थिति, परिस्थिति माने होता है, परिस्थिति की बात की जाए, परिस्थिति भी दो प्रकार की होती है, प्रदत्त और अर्जित। परिस्थिति की बात की जाए तो परिस्थिति को परिभाषित करते हुए आगबर्द और निमकाफ कहते हैं कि परिस्थिति की सबसे अधिक सरल परिभाषा इन्होंने ही दी है और कहा कि यह समूह के पद का प्रतिनिधित्व करती है। समूह के पद का प्रतिनिधित्व करती है, किसी समूह में, किसी समाज में आपका क्या पद है उसी को सामाजिक परिस्थिति कहा जाता है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। सामाजिक परिस्थिति कई प्रकार की हो सकती है, जैसे प्रदत्त परिस्थिति और एक अर्जित परिस्थिति। प्रदत्त परिस्थिति आपको कैसे होती है, यानी कि जो इसको स्टेटस कहते हैं अंग्रेजी में, परिस्थिति को, एक बात ध्यान रखेंगे। आपका लिंग क्या है, आप स्त्री हैं पुरुष हैं, आपकी परिस्थिति डिनोट करेगी। ठीक है, आयु भेद के हिसाब से, आपका नातेदारी के हिसाब से, ठीक है, और उसके बाद में जन्म आपका कहाँ पर हुआ है, जातिगत आपकी सदस्यता क्या है, शारीरिक विशेषताएं क्या है, इसके हिसाब से आपको ये प्रदत्त परिस्थितियाँ होती है। अर्जित में जैसे कि आपने आपकी आर्थिक दशाएँ क्या हैं और आपकी संपत्ति कितनी है, व्यक्ति की योग्यता कुशलता कितनी है, सब अर्जित होती हैं। राजनीतिक दशा मतलब कि राजनीतिक सत्ता क्या है, सामाजिक मूल्यों का पालन आपने कैसे किया है, सामाजिक सांस्कृतिक व्यवस्था आपने कैसे डील करी, तो ये सब होती हैं अर्जित परिस्थिति। ओके, तो परिस्थिति भी समझ में आ गई, स्टेटस। ओके, ये सामाजिक स्तरीकरण और परिस्थिति लगभग एक सी ही होती हैं। ओके, आगे समझ सतवां नंबर प्रश्न है, प्रतिस्पर्धा की परिभाषा बताइए तथा इसके प्रकार बताइए। प्रतिस्पर्धा की परिभाषा प्रकार हमने इससे पहले आपको बता ही दिया है, आप लोगों को क्लियर होगी होगी बातें। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है, पर जो है हमने प्रतिस्पर्धा के बारे में बता दिया। अगला प्रश्न है आठवां नंबर, परिवार के प्रकार बताइए। परिवार क्या होते हैं भाई? परिवार भी कई प्रकार के होते हैं। परिवार की जो है परिभाषा आपसे पूछी गई, क्या परिवार के प्रकार आपसे पूछा गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परिवार के प्रकार को लेकर के पूछा गया है। तो परिवार के बारे में अगर बात की जाए तो परिवार क्या होते हैं भाई? परिवार कितने प्रकार के होते हैं? तो परिवार आपके कई प्रकार के होते हैं। परिवार आपके कितने प्रकार के होते हैं भाई? परिवार आपके कई प्रकार के होते हैं। आपको जो है राज्य और परिवार या फिर इन सभी के बारे में नातेदारी आपसे पूछ सकता है, नातेदारी के बारे में, ठीक। परिवार एक एकाकी परिवार या फिर कई प्रकार के होते हैं परिवार। जैसे कि बात की जाए परिवार के प्रकार की, या परिवार मतलब परिवार के कई प्रकार होते हैं। अब आपको विस्तार से समझाना चाहें तो बड़ा लंबा समय हो जाएगा, हालांकि मैं अब आपको बता दूं अगर आप ना माने तो। परिवार जो होता है आपकी बात की जाए तो एक कई प्रकार के, जैसे पहला परिवार का प्रकार आप लिखिए, पहला होता है एकाकी परिवार जिसको न्यूक्लियर फैमिली कहते हैं, ठीक है। और यह परिवार का सबसे छोटा भाग होता है जो न्यूक्लियर फैमिली होती है, ठीक। इसमें क्या होता है, पति पत्नी और उस जो पति पत्नी के द्वारा बच्चे होते हैं वो होते हैं, तो उसी को मतलब कि जब बच्चे बालिग हो जाते हैं तो अलग परिवार का निर्माण करते हैं। तो ऐसा परिवार जिसमें क्या हो, पति पत्नी हो और उनके नाबालिग बच्चे होते हैं, उनको हम न्यूक्लियर फैमिली अर्थात एकाकी परिवार कहते हैं। दूसरा परिवार होता है आपका संयुक्त परिवार। संयुक्त परिवार को अंग्रेजी में ज्वाइंट फैमिली कहते हैं, ठीक है। और ज्वाइंट फैमिली जो होती है परिवार का वह रूप होता है जिससे कम से कम तीन पीढ़ी के लोग जो होते हैं समान निवास करते हो एक साथ, एक रसोई हो, एक आर्थिक इकाई हो और सामान्य पूजा में भाग लेते हो सभी लोग, परस्पर रक्त संबंध हो, मतलब कि रक्त संबंध में बंधे हो, तो ऐसे परिवार की पूरी सत्ता का मुखिया जो हो एक हो, और तब ऐसे परिवार को हम क्या कहते हैं, उसको हम संयुक्त परिवार कहते हैं, ठीक है। मतलब संयुक्त परिवार में एक मतलब कि सब आपके बाबा हों उसी परिवार में, आपके पापा हों और आप भी हों, और आपके पापा के भाई हैं तो वो भी हों, तो ये संयुक्त परिवार हो गई पूरी की पूरी, ठीक है। तीसरी बात कौन सी, तीसरा परिवार होता है विस्तृत परिवार, यानी कि एक्सटेंडेड फैमिली जिसको कहते हैं। और ये परिवार का वह रूप होता है जिसमें कई परिवार एक वंशानुक्रम से संबंधित होते हैं, किंतु निवास के रूप में उनमें कुछ परिवार अलग इकाई में बंधे हुए होते हैं, मतलब बटे रहते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि इसके अंतर्गत विभिन्न पीढ़ियों के परिवार आ जाते हैं, उनमें कुछ निकट पीढ़ी वाले एक निवास एवं एक आर्थिक इकाई में बंधे हुए रहते हैं। मतलब कि क्या हुआ कि मतलब घर में ही, घर में नहीं रह रहे हैं कि दूसरे घर में रह रहे हैं, लेकिन हाँ मतलब कि उनका खाना पीना लगभग जो है बटा हुआ है, लेकिन वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जैसे कि इस प्रकार के जो जो परिवार होते हैं, खास करके अफ्रीका के समाजों में आप देख सकते हैं, ठीक। उनकी में एक मतलब कि वंशानुक्रम की भावना उन्हें एक सूत्र में बांधे रहती है, आप देखेंगे तो ये अफ्रीका में आप खास करके देख सकते हैं, ओके। चौथे परिवार का जो मतलब चौथा परिवार का जो प्रकार होता है वो होता है मिश्रित परिवार। क्या होता है मिश्रित परिवार, अर्थात मिक्स्ड फैमिली। परिवार का वह रूप जिसकी संरचना एकाकी परिवार की होती है, किंतु मानसिक रूप से संयुक्त परिवार से जुड़े हुए होते हैं। परिवार भारतीय नगरों में ऐसे परिवारों की संख्या बढ़ रही है। सैद्धांतिक रूप से यह परिवार संयुक्त परिवार का ही बृहत परिवार की इकाई होते हैं और परिवार परंतु पारिवारिक मतलब कि व्यवहारिक रूप से वह एकाकी परिवार के रूप में कार्य करते हैं। मानसिक रूप से वे संयुक्त परिवार से जुड़े होने के कारण से जो है विवाह, श्राद्ध व अन्य कार्यक्रमों में भाग लेते हैं, परंतु यह भाग लेना प्रायः औपचारिक ही होता है। कहने का मतलब ये है कि मान लेते हैं कि आपकी फैमिली है और आपके दादा हैं, आपके पापा जी हैं और आपके चाचा वाचा हैं, तो आपके चाचा मान लेते हैं दो, दो तीन तीन चार भाई हैं आपके पिताजी, तो वो कहीं शहर में रह रहे हैं, लेकिन जब भी कोई फंक्शन हो रहा है तो घर पे आपके आ रहे हैं, तो ये सब परिवार और मिक्स्ड फैमिली होती है, ठीक। ये क्लियर होगी बातें। तो ये परिवार के प्रकार हमने बता दिए, ठीक। परिवार के कई कार्य भी होते हैं, ठीक है। परिवार के कार्य भी होते हैं, प्राणशास्त्रीय कार्य होते हैं, कुछ शारीरिक कार्य होते हैं, आर्थिक कार्य होते हैं, धार्मिक कार्य होते हैं, ये तमाम सारे कार्य होते हैं, ठीक है। राजनीतिक, सांस्कृतिक, सामाजिक, ये तमाम सारे कार्य, ओके। आगे समझते हैं <coughs> अगला प्रश्न आपके समक्ष नौवां नंबर।
<clears throat> धर्म का अर्थ एवं परिभाषा बताइए। प्रश्न क्या है? धर्म का अर्थ एवं परिभाषा बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। धर्म के बारे में हमने आपको नहीं बताया था, आप परिभाषा सुन लीजिए धर्म क्या है और उसका जो है धर्म की परिभाषा और अर्थ मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ। आप लोग बड़े ही आसानी सुनने का प्रयास करेंगे धर्म की परिभाषा क्या है और धर्म का अर्थ क्या है। ओके, तो एडवर्ड टायलर महोदय कहते हैं कि धर्म जो होता है आध्यात्मिक शक्तियों में विश्वास होता है। क्या? धर्म आध्यात्मिक शक्तियों में विश्वास होता है। पहली परिभाषा बड़ी छोटी सी है, आज से आसानी से याद हो जाएगी आपको। और एक परिभाषा एक व्यक्ति ने दी है, सर जेम्स फ्रेजर महोदय कहते हैं धर्म की परिभाषा को देते हुए कि धर्म से मैं मनुष्य से श्रेष्ठ उन शक्तियों की संतुष्टि अथवा आराधना समझता हूँ जिसके संबंध में यह विश्वास किया जाता है कि वे प्रकृति और मानव जीवन को मार्ग दिखाती हैं और नियंत्रित करती हैं। ये बात होती है। तो धर्म वही होता है। धर्म की अर्थ की बात की जाए तो एक विशेष शक्ति पर विश्वास ही धर्म होता है और ये शक्ति मानव शक्ति के से आवश्यक रूप से श्रेष्ठ होती है, ये बात होती है। धर्म की बात की जाए तो धर्म में आप लिखेंगे कि जैसे उस संबंध में भय या उसके दंड का भय रहता है, जिस शक्ति का भय रहता है तो उस उसको मानना पड़ता है। तो कहने का मतलब है कि धर्म में आप देखेंगे विशेषताओं में आप तमाम सारी चीज़ें लिख सकते हैं धर्म की। धर्म की पहली विशेषता होती है कि अलौकिक शक्ति में विश्वास होता है। दूसरी विशेषता प्रार्थना, पूजा एवं आराधना होती है धर्म में की जाती है। तीसरी धार्मिक जो है कुछ क्रियाएं की जाती हैं, कथा, भागवत, आप तमाम प्रकार के पूजा, कर्मकांड, हवन यज्ञ ये सब आप करवाते हैं। तो ये सब पुजारी, पंडे, पादरी, मुसल मुल्ला, मुसलमानों में मुल्ला, तमाम ये सब होते हैं जो कि पूजा पाठ करवाते हैं, जो भी कुछ करना होता है। चौथी बात होती है भावात्मक एवं मानसिक पक्ष होता है, मतलब कि धर्म की अपना। पांचवी बात होती है कि पवित्रता होनी चाहिए धर्म में। छठवीं बात क्या है भाई कि व्यक्तिगत एवं सामूहिक आचरण पर भी नियंत्रण रखने के लिए धर्म बताता है। तो तमाम सारी चीज़ें होती हैं जो धर्म के द्वारा होती है। ठीक, ये क्लियर होगी बातें। तो इतनी चीज़ क्लियर होगी आपकी, निश्चित तौर पर आपके सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। अब यहाँ पर देखेंगे केवल यहाँ से दो प्रश्न आपको करने हैं। खंडसा है, एक प्रश्न का उत्तर आपको पाँच शब्दों में लिखना होगा, दस नंबर का प्रश्न होता है ये। पहला प्रश्न देखेंगे, राज्य की परिभाषा दीजिए, इसके मौलिक तत्वों की विवेचना कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम से में आ सकता है राज्य के बारे में, चूँकि राज्य जो होता है कहीं ना कहीं पे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से राज्य से प्रश्न पूछा जा सकता है, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। इसकी परिभाषा देख लीजिएगा आप। हालांकि हमने राज्य की परिभाषा को उसमें बता दिया है, जो हमने वीडियो बताया है उसमें जो है मौलिक तत्व उसमें जैसे कि राज्य के निश्चित भूभाग होना चाहिए, जनसंख्या होनी चाहिए, सरकार होना चाहिए, ये सब मौलिक तत्व होते हैं। राज्य क्या होता है? राज्य आपका जिसमें जनसंख्या निवास करती हो, ठीक है, और एक निश्चित भूभाग हो, वही राज्य होता है आपका। ठीक, ये बात ध्यान रखेंगे। राज्य के बारे में हो गया आपका। <coughs> आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, तो इन सभी प्रश्नों के उत्तर बड़े लंबे हो जाएंगे, इसलिए आप लोग देख लीजिएगा इसको। अगला प्रश्न, विवाह की परिभाषा दीजिए, इसके उद्देश्यों की विवेचना की। विवाह की परिभाषा हमने आपको बता दी, उद्देश्य भी हमने आपको बता दिए थे।
अगला प्रश्न है बारहवां नंबर प्रश्न आपके समक्ष है, मानव और पशु समाज में क्या अंतर होता है ये बताएं। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम से पूछा सकता है, मानव और पशु समाज में क्या अंतर होते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम से, मानव और पशु समाज में जो अंतर होता है इसको लेकर के एग्जाम से पूछा सकते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। तो इसको जरूर आप लोग बताने का प्रयास करेंगे कि मानव और पशु समाज में आखिरकार क्या अंतर होता है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे, मानव और पशु समाजों में कई अंतर होते हैं और ये प्रश्न आपका दीर्घ उत्तरीय टाइप में आया है तो पूछा जा सकता है एग्जाम्स में, आप बात ध्यान रखेंगे। ओके, मानव और पशु समाज में कई प्रकार के अंतर होते हैं। ओके, अब कौन कौन से अंतर होते हैं इसको हमने शायद एक वीडियो में आपको बताया होगा। मानव और पशु समाज में अंतर हमने पूरा का पूरा बताया था। मानव जो है मनुष्य और उसमें जो है कई सारे अंतर होते हैं। हालांकि मैं आपको बता दूं, पहला अंतर एक बार उसे ओरली भाषा में सुनिएगा। पहला अंतर होता है मानव और पशु समाज में कि मस्तिष्क के विकास के आधार पर अंतर होता है, दोनों के मस्तिष्क में अंतर होता है। दूसरा अंतर क्या लिखेंगे, बोलने की क्षमता के आधार पर अंतर होता है, क्योंकि जो मानव समाज होता है बोल सकता है, उसकी वाणी को समझ सकते हैं, लेकिन पशु समाज की वाणी को हम लोग नहीं समझ सकते, वो लोग अपने में समझ सकते हैं। ठीक है, तीसरी बात क्या है कि खड़े होने की क्षमता के आधार पर हम लोग दो पैरों पर खड़े होते हैं, वो लोग चार पैरों पर खड़े होते हैं। ठीक, चौथी बात है कि हाथों की बनावट एवं क्रियाशीलता के आधार पर, ठीक, ये भी होती है। हम लोग हाथों से कई कार्य करते हैं लेकिन वो लोग हाथों से चलते हैं, तो ये चीज़ होती है, तो ये अंतर हो सकता है। पांचवा अंतर आप लिख सकते हो कि क्या लिख सकते हो भाई, पांचवा अंतर सामाजिक जागरूकता के आधार पर अंतर हो सकता है। ठीक, और अंतर लिख सकते हो आप। छठवां अंतर क्या हो सकता है, स्मरण शक्ति के आधार पर। ठीक है, तीसरा अंतर क्या हो सकता है, सोचने विचारने के आधार पर अंतर। और जो है आपका चौथा अंतर आप मतलब कि क्या बोल सकते हो, सातवां अंतर आप क्या लिख, आठवां अंतर क्या लिख सकते हो भाई, सीखने की क्षमता के आधार पर। ओके, पांचवा अंतर आप सॉरी जो है नौवां अंतर आप क्या लिख सकते हो, संवेदनशीलता के आधार पर अंतर हो गया। और भी अंतर, दसवां अंतर आप क्या लिख सकते हो, संस्कृति के आधार पर अंतर। ये तो कई सारे अंतर हो सकते हैं मानव समाज में। ओके, अगला प्रश्न तेरहवां नंबर, समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य को परिभाषित करते हुए विभिन्न सामाजिक विज्ञानों से उसका क्या संबंध है, इसको बताएं। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको पढ़ लीजिएगा। ओके, अगला प्रश्न चौथा नंबर, चौदहवां नंबर प्रश्न है कि समाजशास्त्र की परिभाषा देते हुए उसकी प्रकृति को स्पष्ट कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये एग्जाम से पूछा सकता है। और एक जो है आपको टॉपिक हमने बताया नातेदारी, नातेदारी के बारे में पढ़ लीजिएगा, नातेदारी से एग्जाम से प्रश्न हो सकता है एक पूछ लिया जाए। ओके, नातेदारी पढ़ लीजिएगा। ओके, हालांकि जितना हमने पढ़ाया है अगर उतना पढ़ लेंगे तो आपको कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपको अथवा करके दिया जाएगा। जैसे कि आठ प्रश्न दिए जाएंगे, उनमें से आपको पाँच ही करने होंगे, तो तीन अगर आपको नहीं पता तो पाँच आपको पता ही होगा ना, तो हो जाएगा आपका। अगर चार प्रश्न दिए गए आपको दीर्घ उत्तरीय में, दो ही प्रश्न करना, दो नहीं पता तो काम चल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं, तो आ जाएगा आपका, हो जाएगा, परेशान मत होइए। चलिए फिर बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार दुलार हमेशा बनाए रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।